हेलो बच्चों, very very good morning to all of you. तो कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे होंगे बेटा, नो डाउट कि नहीं अच्छे होंगे। अब आपको 11 यानी 12 का मैथ, 12 के मैथ और फिजिक्स में 100 परसेंट के क्वेश्चन, मैथ एंड फिजिक्स में 100% क्वेश्चन लड़ने के बाद अब आपकी किसकी बारी है बेटा? तो Chemistry का बारी है। तो आपका 12 में फिजिक्स और मैथ में 100 का 100% क्वेश्चन बेटा, चाहे वो Objective हो या फिर Subjective हो, जितने भी आपके Objective या Subjective पूछे गए हैं, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था आपके बिहार बोर्ड के 12 के एग्जामिनेशन में एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं पूछा गया था जो sharda classes के द्वारा आपको पढ़ाया <clears throat> नहीं गया था। नहीं तो सारे के सारे क्वेश्चंस आपको पढ़ा दिए गए थे जो आपके मैथ्स और फिजिक्स में पूछे गए हैं, वो सारे क्वेश्चन 12 का बिहार बोर्ड में 100% क्वेश्चन आपका लड़ा है और लगभग बच्चे हमारे सारे क्वेश्चन कंप्लीट करके आए हैं, नो डाउट। अब बेटा किसकी बारी है? <coughs> तो Chemistry की बारी है। किसकी बारी है? Chemistry की बारी है। Chemistry में बहुत सारे कुछ, बहुत कुछ हम लोगों ने पढ़ा है। अभी बेटा मैं आपके बीच जो सेट लेके आया हूं वो सेट है बेटा Subjective का। बहुत सारे क्वेश्चन हमारे पास हैं, लेकिन मैं बार बार, एक बार पहले भी मैंने फिजिक्स में कहा था, आप लोग को बार बार रिपीट करके बताया था। बहुत सारे बच्चे परेशान थे, सर लेंस फार्मूला प्रूव कर दीजिए, ये लॉ प्रूव कर दीजिए, न्यूमेरिकल बता दीजिए, इस <clears throat> क्या कहते हैं इस फार्मूला को प्रूव कर दीजिए। मैंने सारे चीज़ को दरकिनार करके एक बात शुरू से बोलते आया हूँ कि बेटा आपको पढ़ना है, क्या करना है नहीं करना है वो हमें करना है। आपको जितना बताया जाता है, जो बताया जाता है, केवल उसे आप ईमानदारी से करते रहे। बाइली आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। इधर उधर कीजिएगा तो फंस जाइएगा। मुझे पता था कहाँ क्या आएगा। बार बार जितने क्वेश्चन को मैंने पॉइंटेड किया, रिपीट किया, बार बार बताया, सारे क्वेश्चंस आपके वही आए थे। तो Chemistry में भी वही आएगा जो मैं बताने जा रहा हूँ। बिल्कुल इधर उधर नहीं करना है और जो भी बताऊंगा इससे बेहतर जवाब आपको कहीं नहीं मिलेगा। इससे बेहतर जो तरीका से मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, इससे बेहतर तरीका आपको देखने को नहीं मिलेगा। ध्यान से देखिएगा। आज आपके बीच मैं Subjective का सेट लाया हूं और Objective तो लगभग बच्चे बहुत सारे सही होते हैं, लेकिन Subjective जो है वो बेहतर होना चाहिए, नो डाउट कि नहीं होना चाहिए। कल का एग्जाम बहुत बढ़िया गया था सर, क्या बात है। सारे के सारे क्वेश्चंस आपके जितने भी क्वेश्चंस थे बेटा, एक भी क्वेश्चंस ऐसा नहीं था जो मैंने आपको नहीं पढ़ाया था। तो let us start now.
आज स्टार्ट किया जाए बेटा, सारे क्वेश्चन बस ध्यान से आपको समझना है। मैं जैसे समझाने की कोशिश करता हूं आप केवल ध्यान से समझते रहिए। और बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे पास है, देखते हैं कितना क्वेश्चन आज आपको मैं निकाल पाता हूं। बेटा पहला क्वेश्चन आपके पास दिया हुआ है <clears throat> कि फ्रैंकल डिफेक्ट क्या होता है। फ्रैंकल डिफेक्ट क्या होता है, आप एक एग्जांपल ले लीजिए, ए जी बी आर ले लीजिए, ठीक है, ए जी सी ए ले लीजिए। ध्यान से देखिएगा, एग्जाम्पल से ही शुरू करते हैं, ये भी आपको एक नंबर देगा। जेड एन एस ले लीजिए, ये सब आपके फ्रैंकल दोष के एग्जाम्पल होते हैं, फ्रैंकल दोष के एग्जाम्पल होते हैं। ध्यान से देखिएगा, जितना मैं बताता हूं बिल्कुल उसी तरीका से उतना ही लिखेंगे, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे। दो नंबर का ही क्वेश्चन आएगा या पाँच नंबर में पूछे, इतना मैं किसी भी क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर देता हूं, आपको तीन चार नंबर ऑलरेडी ले सकते हैं। अब बेटा आपके सामने क्या करना है, आराम से एक डायग्राम बना देना है, एग्जामिनेशन में भी बनाना है। आप मैं जैसे ले लिया, ए जी प्लस का बनाइए, बी आर माइनस का बनाइए, ऐसे करके बनाएंगे जैसे मैं बनाने जा रहा हूँ। ए जी प्लस हो गया, बी आर माइनस हो गया, ए जी प्लस हो गया, बी आर माइनस हो गया, ऐसे करके आपको बिल्कुल डायग्राम वहाँ भी बनाना है जैसे मैं बता रहा हूँ, बिल्कुल आप वहाँ भी बनाएंगे, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। आपका एक भी नंबर कटने वाला नहीं है। जैसे आप लोग का फिजिक्स गया है, उम्मीद करते हैं कि आपका मैथ और फिजिक्स के बाद Chemistry भी उतना ही अच्छा आपको जाएगा, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, जरा ध्यान से सुनेंगे, हमारी बातों को ध्यान से सुनेंगे। नए जो भी बच्चे हो वो बिल्कुल नहीं घबराएंगे। Objective का सेट बेटा आपको <clears throat> साढ़े ग्यारह बजे मैं लेके आऊँगा। कल शाम में मैंने आपका Objective पढ़ाया था, तीन सौ से चार सौ Objective शाम में करवा दिया था। और फिर ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे आपको जो है फिर Objective का सेट लाया जाएगा। पाँच सौ Objective उस टाइम में होगा, शाम में भी Objective का सेट लाएंगे। एक Subjective का सेट अभी आपको मैं दे रहा हूं। कितना क्वेश्चन कंप्लीट होता है ध्यान से देखिएगा। अब इसमें क्या होता है बेटा कि एक आपके केटायंस, दूसरा पॉइंट, पहला नंबर पॉइंट ये है, दूसरा नंबर पॉइंट इसमें जान लीजिए कि जो केटायंस होते हैं, घबराइएगा नहीं, आंसर सब लिखा हुआ है। पॉजिटिव आयंस जो होगा उसका साइज बेटा एनायन से छोटा होता है, ध्यान रखिएगा, केटायंस का साइज एनायन से छोटा होगा। और इसमें होता क्या है कि जो आपके केटायंस होते हैं <clears throat> जो आपके केटायंस होते हैं <coughs> वही क्या करता है कि अपने स्थान से चेंज कर जाता है। कौन चेंज करता है? तो केटायन यहाँ से उठ के अंतरालीय स्थान में फंस जाता है, अंतरालीय स्थान में उसके उठ के फंस जाता है केटायंस। और ये जगह जो होते हैं ये आपके बेटा खाली हो जाते हैं, ये जगह आपके क्या हो जाते हैं, खाली हो जाते हैं। और इससे जो दोष उत्पन्न होता है, दो डायग्राम आप बना दीजिएगा, एक ऐसे बना दीजिएगा और इसके बगल में एक और डायग्राम बनाइएगा, इसको उठाकर यहाँ फंसा दीजिएगा, यहाँ पर गायब कर दीजिएगा। दो डायग्राम आपको बना देना है। केटायन का सा इसके कारण जो दोष होता है तो इसके कारण बेटा क्या आता है, तो ये अस्थायी हो जाता है। क्या हो जाता है, ये अस्थायी हो जाता है, लेकिन इसके घनत्व में कमी नहीं आती है। क्या आता है, घनत्व में कोई कमी नहीं आता है। इसी को कौन सा दोष कहा जाता है, तो यही बेटा आपका कौन सा दोष कहलाता है, फ्रैंकल दोष कहलाता है। नो डाउट, नो डाउट, किसी भी बच्चे को कहीं से कोई संदेह नहीं होना चाहिए। ये बेटा पहला क्वेश्चन आपका था। <clears throat> ध्यान से देख लीजिएगा, सब चीज़ को आराम से पढ़ लीजिएगा। इंग्लिश में भी लिखा गया है और हिंदी में भी लिखा गया है। लिख दिया गया है किसी <clears throat> आयनिक ठोस में धनायन या ऋणायन अपने वास्तविक जालक बिंदु से विस्थापित होकर अंतराकाश में आ जाते हैं तो फ्रैंकल दोष उत्पन्न होता है। इसके लिए धनायन का आकार ऋणायन से बहुत छोटा होना चाहिए, इससे क्रिस्टल का स्थायित्व घटता है परंतु उसके घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं होते हैं, नो डाउट। <clears throat> अगला क्वेश्चन आपके पास क्या कहता है, जरा गौर से देखिएगा। अगला क्वेश्चन जो आपके पास है वो बेटा बहुत ही खूबसूरत सा क्वेश्चन है। आपसे पूछा गया है कि डायमैग्नेटिक सब्सटेंस क्या होते हैं, यानी जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ है वो प्रति <clears throat> हम्म, प्रतिचुंबकीय पदार्थ क्या है वो आपसे पूछा गया है। तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ किसको कहा जाता है मैं उसके विषय में आपको समझाता हूं। एक क्वेश्चन तो आपको आया था फिजिक्स में, बहुत गर्म है। <clears throat> तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ किसको कहा जाता है वही आपसे पूछा गया है। <clears throat> तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ क्या होंगे, तो पहला पॉइंट बेटा जान लो, अगर वैसा पदार्थ जिसको मैग्नेटिक फील्ड में डालते हैं यानी चुंबकीय क्षेत्र में जब डालिएगा तो उस पर अत्यधिक प्रभाव नहीं पड़ेगा, नौ के बराबर प्रभाव पड़ेगा, उसको प्रतिचुंबकीय कहा जाता है। पहला नंबर पॉइंट, चुंबकीय फील्ड में डालने पर उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, वो होता है। दूसरा <clears throat> दूसरा नंबर पॉइंट आपको क्या कहता है, तो इसमें बेटा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स का संख्या जीरो होता है। तीसरा नंबर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जीरो होगा। तीसरा नंबर बोर मैग्नेटॉन का जो मान होगा वो जीरो बोर मैग्नेटॉन यानी मैग्नेटिक मोमेंट चुंबकीय आघूर्ण आपके जीरो के बराबर होंगे। एग्जाम्पल में लिख सकते हैं बेटा जेड एन टू प्लस हो गया, ये सारे आपके एग्जाम्पल हो गए, ए जी सी एल हो गए, ठीक है, ये सब एग्जाम्पल हो गए। तो ये सारे आपको कैसे सब्सटेंस होते हैं, तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं। और भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं आप लोग, C O two plus, C O plus भी लिख सकते हैं, ये भी आपका क्या हो जाएगा, तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस हो जाएगा। आप चेक करके भी देख सकते हैं। तो ये बेटा पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, <clears throat> ध्यान से देखिएगा, सारे चीज़ का आंसर भी मैंने आपको लिख के लाया है, फटाफट देख लीजिएगा क्या लिखा हुआ है। <clears throat> क्या कहता है <clears throat> कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ क्या होते हैं, तो वैसे पदार्थ जिसका बाह्यतम चुंबकीय क्षेत्र द्वारा दुर्बल रूप से प्रकर्षित होता है। मैंने बताया है कि चुंबकीय क्षेत्र में जब उसको डालिएगा बेटा तो उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, वो आपके प्रतिचुंबकीय पदार्थ होते हैं। इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। इसका टोटल का टोटल कक्षा जो होता है, अंतिम कक्षा जो होगा उसमें पूर्ण रूपेण इलेक्ट्रॉन आपके भरे हुए रहते हैं, ठीक है। जब इलेक्ट्रॉन बेटा भरेंगे तो कैसे भरेंगे जरा ध्यान से देख लीजिएगा। इलेक्ट्रॉन जब किसी कक्षा में भरा जाता है तो ये ऊपर की ओर ऊपर स्पिन के लिए प्लस वन बाई टू आता है और नीचे स्पिन के लिए माइनस वन बाई टू आता है। दोनों जब जोड़ दीजिएगा तो अपोजिट मोमेंटम <coughs> अपोजिट मोमेंटम में है तो इसका मान बेटा किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। वो भी मैंने लिख दिया है। आघूर्ण विपरीत चक्रण के कारण नष्ट हो जाते हैं। Example Z N two plus है, उसके बाद टी आई ओ टू है, एन ए सी एल है, वी टू ओ थ्री है, एम जी टू प्लस है। ये सारे पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस, डाई डायमैग्नेटिक सब्सटेंस हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या है, जरा गौर से देखिएगा। क्वेश्चन कहता है किसी वैद्युत अपघट के जलीय विलयन में जल मिलाने पर विशिष्ट चालक पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो विशिष्ट चालक पर प्रभाव पड़ेगा मेरे दोस्त। कैसे पड़ेगा मैं आपको समझा देता हूं, ध्यान से सुनिएगा। मैंने बार बार इस चीज़ को समझाया है बेटा। एक लीटर पानी ले लीजिए, ढाई सौ ग्राम चीनी मिला दीजिए, जितना मीठा शरबत बनेगा उसी में एक लीटर और पानी मिला दीजिएगा तो उसका मिठास कम जाएगा। मिठास कम जाएगा, it means क्या, जो नंबर ऑफ मोल्स पाए गए थे किसके, तो चीनी के जो मोलों का संख्या था, आयंस का संख्या था या कण का संख्या था, जो एक लीटर पानी में उपस्थित था सब जगह, दो लीटर पानी में उसके कणों का संख्या कम गया। It means क्या, जब कण का संख्या कटे कमेगा तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल कन स्पेसिफिक कंडक्टिविटी जो आपका विशिष्ट चालकत्व है वो भी बेटा कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? <clears throat> क्योंकि प्रति लीटर में जो आपके विलय के आयंस का संख्या था, विलय के मोलों का संख्या था, वो घट गया है, इसीलिए कंडक्टिविटी आपका कम जाएगा। नो डाउट, बिल्कुल समझ में आ गया होगा। नए जो भी बच्चे आएंगे बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आया हूं। Subjective इससे बाहर नहीं आएगा, Objective बिल्कुल टेंशन फ्री रहो। जैसे मैथ का और फिजिक्स का हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मेरा लड़ा है, हंड्रेड का हंड्रेड, निन्यानवे दशमलव नौ नौ परसेंट भी हंड्रेड का हंड्रेड, तो Chemistry का भी हंड्रेड परसेंट यहीं से आएगा। नो डाउट, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। मैं बार बार पहले भी कहा करता था, आज भी वही चीज़ रिपीट करता हूँ। आपको केवल अनुकरण करने की बात है, <clears throat> मैं जो कह रहा हूं केवल उसको ध्यान से सुनिए। अगला क्वेश्चन क्या क्या कहता है, किसी वैद्युत अपघट के जलीय विलयन में जल मिलाने पर प्रति इकाई आयतन में आयनों की संख्या घट जाती है। जब आयंस का संख्या घट जाएगा मेरे भाई तो विशिष्ट चालक भी क्या हो जाएंगे, घट जाएंगे। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन बेटा क्या कहता है आपके पास क्वेश्चन है, विद्युत आयनिक विलयनों की चालकता किन किन बातों पर निर्भर करता है। कैसा, तो आयनिक सॉल्यूशन का जो कंडक्टिविटी होता है, आयनिक सॉल्यूशन का कंडक्टिविटी बेटा किस किस पर निर्भर करेगा। पहला number point nature, number of ions, number of ions, Hindi English सब में लिखा हुआ है, घबराइएगा नहीं। नंबर ऑफ आयंस यानी आयनों की संख्या पर जितना ज़्यादा आयंस का संख्या होगा, आयंस का संख्या जितना ज़्यादा होगा उतना आपका इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्शन जो होगा, आपके वैद्युत चालन जो होंगे इलेक्ट्रोलाइट के अंदर, वो उतना ज़्यादा होगा। पहला नंबर पॉइंट। दूसरा नंबर पॉइंट बेटा नेचर ऑफ आयंस, आयंस किस नेचर के लिए गए हैं।
नेचर ऑफ आयंस या नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, यानी इलेक्ट्रोलाइट जो आप ले रहे हैं उसकी प्रकृति क्या है उस पर निर्भर करेगा। इलेक्ट्रोलाइट के बेटा विस्कोसिटी पर निर्भर करेगा। किस पर निर्भर करेगा? विस्कोसिटी पर निर्भर करेगा, यानी इलेक्ट्रोलाइट का जो श्यानता है उस पर भी निर्भर करेगा। इतना ही नहीं, जो आपके आयंस होंगे आयंस के मोबिलिटी पर निर्भर करेगा। आयंस कितना तेजी से मूव करता है, कितना तेजी से दौड़ दौड़ के काम करता है उस पर भी निर्भर करेगा। तो ये सारे पॉइंट आपको मैंने लिख दिया है, ध्यान से देख लीजिएगा। <clears throat> क्या कहता है कि चालकता निम्नलिखित बातों पर निर्भर करता है, डाले गए विद्युत अपघट्य की प्रकृति पर, यानी इलेक्ट्रोलाइट जो ले रहे हैं उसका नेचर क्या दिया है गया उस पर, प्राप्त आयनों का आयाम एवं उनका विलायक संकरण पर निर्भर करेगा, उसकी श्यानता पर निर्भर करेगा, विलायक के प्रकृति पर भी निर्भर करेगा, और विद्युत अपघट्य का सांद्रण क्या है, कंसंट्रेशन और टेम्परेचर पर भी निर्भर करेगा। टेम्परेचर बढ़ाइएगा तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगा किसका, आयंस के काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएंगे, यानी मोबिलिटी मैंने लिखा था, तो तेजी से दौड़ दौड़ के काम करेगा तो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो उसमें क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, नो डाउट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे दोस्त क्या है, अगला क्वेश्चन बेटा दिया गया है आपके पास। क्वेश्चन क्या है, उत्प्रेरक के कार्य की कार्य की व्याख्या एक रासायनिक प्रतिक्रिया से करें। बेटा कैटलिस्ट क्या होता है पहले ये समझ लीजिए। उत्प्रेरक क्या होते हैं, एक ऐसे रासायनिक पदार्थ होते हैं जो बेटा रासायनिक अभिक्रिया में बिना भाग लिए हुए उसके रेट को, यानी उसका जो दर होता है उसके दर को नियंत्रित करने का काम करता है, बढ़ाने और घटाने का काम करता है। कैटलिस्ट आपके दो प्रकार के होते हैं उत्प्रेरक, एक आपके पॉजिटिव होते हैं, दूसरा आपके निगेटिव होते हैं, ठीक है। <clears throat> Positive वाला क्या करेगा तो रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा यानी अभिक्रिया के वेग को बढ़ाएगा, और निगेटिव वाला जो होगा वो आपका क्या करेगा तो अभिक्रिया के वेग को घटाने का काम करेगा, ठीक है। अब आपको कह रहा है कि एक एग्जाम्पल लेके समझाइए, तो मैं एक दो एग्जाम्पल लेके आपको समझा देता हूँ। जैसे बेटा सल्फर डाइऑक्साइड है, इसको ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करवा के आपको सल्फर ट्राइऑक्साइड में बदलना है, तो नाइट्रोजन ऑक्साइड को कैटलिस्ट के रूप में ले लीजिएगा, ये आपका उत्प्रेरक है, ये आपके उत्प्रेरक है, और ये किस में चेंज कर देगा, सल्फर ट्राइऑक्साइड में चेंज कर देगा। वैसे ही एक एग्जांपल हैबर प्रोसेस का ले लेता हूँ। नाइट्रोजन का रिएक्शन बेटा हाइड्रोजन के साथ आप करवाइएगा तो in presence of iron, iron आपका उत्प्रेरक हो जाएगा, और उत्प्रेरक के उपस्थिति में आपका क्या बन जाएगा तो टू एन एच थ्री का फॉर्मेशन हो जाएगा। यहाँ पर इसको बैलेंस कर दीजिएगा। तो ये भी आपके एक बहुत अच्छे क्वेश्चन थे, मैंने इसका भी आपको सॉल्यूशन आपके पास लेके आया। वहाँ दो दो एग्जाम्पल देके समझा दिए हैं, यहाँ एक एग्जाम्पल है, ध्यान से समझ लीजिएगा, ध्यान से समझिएगा, सब चीज़ समझ में आएगा। उत्प्रेरक वह रासायनिक पदार्थ है जो स्वयं अपरिवर्तित रहते हुए अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित कर देता है अपने आप में। कोई सिंपल समझो, ये शादी विवाह में जो अगुआ होता है ना, बिल्कुल अगुआ का रोल ये भी निभाता है कि आपको अपने आप में परिवर्तन नहीं लाता है, लेकिन रासायनिक अभिक्रिया के वेग में परिवर्तन लाने वाला पदार्थ जो होगा वही आपको उत्प्रेरक कहलाएगा। सल्फर डाइऑक्साइड को किसमें बदलना था, सल्फर ट्राइऑक्साइड में चेंज करना था, हमने किसको ले लिया तो एनओ को उत्प्रेरक के रूप में इस्तेमाल किया है, आपके सामने दिखाई दे रहा होगा कैसे कैसे। और फिर हम एनओ लिए थे और दूसरा स्टेप में आपका एनओ क्या हो गया, बाहर ही निकल गया। लेकिन आप यहाँ पर किससे चले थे, तो सल्फर डाइऑक्साइड से चले थे, यहाँ बन क्या गया, तो सल्फर ट्राइऑक्साइड बन गया। ठीक है, बस इसको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन बेटा आपके पास है, क्वेश्चन कहता है कि जिंक ब्लेंड से, जिंक ब्लेंड से जिंक के निष्कर्षण में होने वाली रासायनिक अभिक्रियाओं को लिखे। जिंक ब्लेंड से, तो जिंक ब्लेंड का सूत्र क्या होता है मेरे भाई, तो मैंने आपको बताया था कि जेड एन एस आपका जिंक ब्लेंड का सूत्र होता है। ये बेटा कैसा ओर है, तो ये सल्फाइड ओर है। तो सल्फाइड ओर से आपको क्या निकालना है, सल्फाइड, जिंक सल्फाइड है, तो जिंक सल्फाइड से आपको जिंक प्राप्त करने के बीच कितने रासायनिक अभिक्रियाएं के प्रयोग किए जाएंगे, वही है। तो बेटा यहाँ से हमको क्या प्राप्त करना है, जिंक को प्राप्त करना है। तो ये डायरेक्ट नहीं करेंगे, मैंने बताया था कि सल्फाइड ओर को डायरेक्ट रिड्यूस नहीं किया जाता, पहले उसको रोस्टिंग से गुजारते हैं और तब उसका अवकरण करवाते हैं। तो पहला स्टेप होगा मेरे भाई कि इसको जारण विधि से गुजारेंगे। और जारण विधि किसको कहा जाता है, जब ऑक्सीजन के उपस्थिति में किसी भी सल्फाइड ओर को, किसी भी सल्फाइड ओर को या ऑक्साइड ओर को, सल्फाइड ओर <coughs> या फिर ऑक्साइड ओर, यानी सल्फाइड अयस्क और ऑक्साइड अयस्क को हवा के उपस्थिति में उसके पिघलन बिंदु के नीचे यानी उसके मेल्टिंग पॉइंट के नीचे अगर आप गर्म करते हैं तो मेटल का ऑक्साइड निकलता है और वहाँ से आपके बाहर हो जाते हैं, यानी सल्फर डाइऑक्साइड या फिर ऑक्सीजन होगा तो ऑक्सीजन। तो यहाँ पर क्या होगा जारन में कि जेड एन एस को क्या करेंगे मेरे भाई, ऑक्सीजन के उपस्थिति में यहाँ पर गर्म करेंगे, किसके नीचे, तो इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होगा यानी पिघलाना नहीं है इसको, जब पिघलने लगेगा उससे कम तक गर्म करेंगे तो आपको जिंक ऑक्साइड मिल जाएगा और यहाँ से आपका सल्फर डाइऑक्साइड क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। पहला नंबर पॉइंट। दूसरा नंबर पॉइंट यहाँ से क्या आएगा, जब जिंक ऑक्साइड बाहर निकल गया तो बेटा अवकरण करवा दो, इसका क्या करवा दो, रिडक्शन करवा दो। तो जिंक ऑक्साइड को बेटा कार्बन के साथ आप रिएक्शन करवाइएगा, जिंक ऑक्साइड को किसके साथ रिएक्शन करवाइएगा, कार्बन के साथ। जैसे ही रिएक्शन करवाएंगे तो कार्बन रिडक्शन मेथड से क्या होगा, ये इसको अवकरण कर देगा और यहाँ से जिंक आपको बाहर निकल जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड यहाँ से बाहर चला जाएगा। तो जिंक आपको प्राप्त हुआ। बस यही दो अभिक्रिया आपको लिखना था, जैसा कि मैंने आपको लिख के सिखा दिया कि कैसे कैसे होता है। हाँ <clears throat> चलिए, जब नए नए जो भी बच्चे आएंगे बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फटाफट देखते रहिए, एकदम सारे क्वेश्चंस आपको जो है बिल्कुल करवा दिए जाएंगे, आपको इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। ध्यान दीजिएगा, फिजिक्स और मैथ में ट्रस्ट नहीं है तो बहुत वर्तमान की घटना है, आप देख सकते हैं, हमारे लेक्चर को भी देख सकते हैं जो यूट्यूब पर अपलोडेड है, और आप क्वेश्चन पेपर को भी देख सकते हैं, एक भी क्वेश्चन बाइली नहीं मिलेगा, सारे क्वेश्चन रिपीटेड मिलेंगे। बार बार चिल्ला चिल्ला के समझा रहा था बेटा, म्यू नॉट एप्सिलिन not दिमाग में डाल दो, म्यू नॉट एप्सिलिन not दिमाग में डाल दो, रिएक्टेंस डाल दो, P N P N transistor डाल दो, पी एन पी ट्रांजिस्टर डाल दो, पी टाइप सेमीकंडक्टर डाल दो, ये सब डाल लो दिमाग में, पोलराइजेशन डाल लो, इंटरफेरेंस डाल लो, क्रिटिकल एंगल डाल लो, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन डाल लो, याद आया ना, सारे चीज आपके पूछे गए, एक भी क्वेश्चन बाहर का नहीं है, ये मैंने देखा है और आप भी देखे होंगे नो डाउट।
अगला क्वेश्चन ये था, मैंने यहाँ पर दिखा भी दिया है कि जिंक ऑक्साइड बेटा ऑक्सीजन के साथ क्या करेंगे, हीट करेंगे। इसके मेल्टिंग पॉइंट के नीचे हम गर्म करते हैं हवा के उपस्थिति में तो जिंक ऑक्साइड बन जाता है, सल्फर डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगा और फिर इसको अपचयन करवा देंगे, यानी अवकरण करवा देंगे कार्बन के साथ। यहाँ पर कोक लिए हैं कार्बन के लिए, तो जिंक और कार्बन मोनोऑक्साइड निकल गया, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल था। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, जरा गौर से देखिएगा। मैंने सारे क्वेश्चंस को एकदम सिंपल एंड सरल भाषा में तोड़ तोड़ के समझा रहा हूं, ध्यान से समझ लीजिएगा, तब ये दिमाग आए में आएगा और सीधा परीक्षा में लिखना है। यहाँ से पढ़ने के बाद दोबारा रिपीट नहीं करना है। सारे PDF आपके पास मिलेंगे, हमारे बातों को यहाँ से ध्यान से सुन लीजिए, दोबारा एक बार स्पीड बढ़ा के उसको सुन लीजिएगा और सारे PDF जो आपके दिए जाएंगे Telegram पर, वहाँ से एक बार उसको पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता, बट बिल्कुल सरल भाषा में मैंने लिख दिया है। एस एन वन रिएक्शन किसको कहा जाता है बेटा? वैसा रिएक्शन होता है जिसमें एस एन वन रिएक्शन जो होगा वो आपको किस पर निर्भर करता है, तो एस एन वन अभिक्रिया जो होता है वो अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर करता है। पहला number point, S N one यानी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जो होगा वो आपको दो तरह से होते हैं, एक रास्ता होता है एस एन वन का, दूसरा रास्ता होता है एस एन टू का। तो एस एन वन जो होता है वो अभिकारक के सांद्रण पर ही निर्भर करता है, जबकि एस एन टू जो होता है वो अभिकारक के सांद्रण पर भी निर्भर करता है और न्यूक्लियोफाइल के सांद्रण पर भी निर्भर करता है। यानी ये केवल निर्भर किया किस पर, तो रिएक्टेंट्स के कंसंट्रेशन पर निर्भर किया, यानी अभिकारक के सांद्रण पर किया। और ये जो किया वो रिएक्टेंट्स के साथ साथ, रिएक्टेंट्स के साथ साथ किस पर निर्भर किया, तो न्यूक्लियोफाइल दोनों के सांद्रण, react reactants and nucleophile, nucleophile दोनों के सांद्रण पर निर्भर करता है। पहला नंबर पॉइंट। दूसरा नंबर पॉइंट बेटा जान जाइएगा, ये आपके टू स्टेप में होते हैं। ये आपके कितने स्टेप में होते हैं, तो दो चरण में यह अभिक्रिया होता है। ये बेटा एक ही चरण में होता है। ये कितने चरण में होते हैं, तो एक ही चरण में होते हैं। ध्यान से देखिएगा। तीसरा नंबर पॉइंट बेटा क्या कहता है, इसमें आपको इंटरमीडिएट का निर्माण होगा, मध्यांतर इसमें बनेगा और इसमें बेटा मध्यांतर का निर्माण नहीं होगा, इंटरमीडिएट इसमें नहीं बनेगा, इंटरमीडिएट जो होगा वो इसमें नहीं बनेगा। तीन गो पॉइंट बता दिए, तो एक बार और समझ लीजिएगा। मैंने बताया कि पहला एस एन वन जो होता है वो केवल अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर करता है, एस एन टू अभिकारक के सांद्रण पर और न्यूक्लियोफाइल के सांद्रण पर, दो चीज पर निर्भर करता है। एस एन वन जो होगा वो दो चरण में होने वाला अभिक्रिया है, एस एन टू आपको एक चरण में होता है। एस एन वन अभिक्रिया जो होता है उसमें आपको माध्यांतर का निर्माण होता है, एस एन टू में माध्यांतर का निर्माण नहीं होता है, यह आपको दिमाग में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, मैंने ये सारे पॉइंट लिख दिए हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं, नो डाउट। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या है, जरा गौर से देख लीजिएगा। सारे क्वेश्चन ऐसे एक्सप्लेन करके जाऊंगा, आजीवन याद रखेंगे आप लोग। क्या कहता है कि डेक्रॉन जो होता है इथाइलिन ग्लाइकोल और टेरेफ्थैलिक एसिड, ये दोनों से बना हुआ है। तो बहुत सिंपल है बेटा, डेक्रॉन आपके क्या है, तो मैं यहीं से समझा देता हूं, ध्यान से समझ लीजिएगा, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। बेटा यहाँ पर आपको ये क्या है, इथाइलिन ग्लाइकोल है, यहाँ पर टेरेफ्थैलिक एसिड है, बीच में छूटा हुआ है, यहाँ पर आपके बेंजीन हो गया, ऐसे करके बेंजीन बना दीजिए। यहाँ पर भी छूटा हुआ है मेरे भाई, ऐसे करके यहाँ पर डायग्राम है।
छापने में दिक्कत हुआ होगा, बेंजीन हो जाएगा। अब आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है मेरे भाई। जब दोनों को मिलाइएगा तो यहाँ से OH और यहाँ से H, या फिर इधर से H या इधर से OH, दोनों मिलाकर यहाँ से वाटर को निकाल दीजिएगा। जैसे ही वाटर निकालिएगा तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ CH2 है, यहाँ O है, यहाँ पर देख लीजिएगा ध्यान से आपको आ जाएगा CH2 OH गायब कर दिए तो आपका ये जो O है इधर वाला, ये O इधर है और ये O ऊपर चला गया है और ये बन गया है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा CH2 और इसके बाद ये ऑक्सीजन से डायरेक्ट लिंक कर गया, तो यहीं से लिंक हुआ है। कहाँ से? यहाँ से लिंक हुआ और यहीं पर वाटर निकाले थे। बहुत ही सिंपल अभिक्रिया है, बिल्कुल सिंपल अभिक्रिया था, समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, जरा ध्यान से देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन बेटा क्या दिया गया है, ध्यान से देखिएगा, बराबर पूछता है क्वेश्चन। क्या कहता है कि इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति तथा शरीर क्रियात्मक सक्रियाओं का संक्षिप्त में वर्णन करें। बेटा पिट्यूटरी हमारे पास जो होता है वो आपके इंसुलिन का बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। हमारे बॉडी में इंसुलिन का बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। पहला चीज़ तो ये जान लो कि इंसुलिन हमारे बॉडी में करता क्या है। तो इंसुलिन बेटा हमारे बॉडी में जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स यानी ग्लूकोज हो गया, फ्रुक्टोज हो गया, माल्टोज हो गया, रिबोज हो गया, नहीं गैलेक्टोज हो गया, ये जितने भी सुक्रोज है गया, ये जितने भी आपको कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं उन सारे कार्बोहाइड्रेट्स को अपचयित करता है। यानी अपचयित करने का कहने का मतलब ये है कि उन सारे को बड़े बड़े जटिल पदार्थ जो होते हैं उसको सिंपल पदार्थ में तोड़ने में आपको मदद करता है प्रोटीन। पहला नंबर पॉइंट। दूसरा नंबर पॉइंट, प्रोटीन का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल ये होता है कि प्रोटीन जो होता है, जो आपके सेल होते हैं बेटा, सेल के बाहर एक सेल मेम्ब्रेन होता है, जिस मेम्ब्रेन से होकर ही सेल के अंदर को जाता है, तो सेल मेम्ब्रेन का जो पेनेट्रेटिंग पावर होगा, उसमें जो चुभोने की शक्ति होगी, वो पेनेट्रेशन पावर को, यानी जो चुभोने की शक्ति है सेल के परत का चुभोने की जो क्षमता है, उस क्षमता को आपको इंसुलिन बढ़ा देता है। और जितने भी आपको कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो सारे कार्बोहाइड्रेट्स या ग्लूकोज जो होता है उसका फॉस्फोटीकरण करवा के सेल के अंदर डालने में मदद करता है। कौन मदद करता है? तो इंसुलिन मदद करता है। दूसरा नंबर पॉइंट। तीसरा नंबर पॉइंट इंसुलिन का क्या है कि आपके रक्त में, आपके खून में ग्लूकोज की मात्रा कितना रहेगा उसको भी नियंत्रित करने का काम कौन करता है? इंसुलिन करता है। चौथा नंबर पॉइंट, आप अगर मधुमेह का शिकार हो जाए, आपको अगर शुगर हो जाए, तो उस समय भी आपको शुगर से बचाने का काम कौन करेगा? तो इंसुलिन करेगा। ये चार पॉइंट मैंने बताया, इन चारों को दिमाग में रखिएगा। यहां से ना समझ में आया हो तो मैं आपके लिए सारे चीज लिख के ला दिया हूं, वही चीज लिखा हूं, वो आपको समझ में आ जाएगा। क्या कहता है कि इंसुलिन कार्बोहाइड्रेट्स उपचार को प्रबल रूप से प्रभावित करता है, यानी कार्बोहाइड्रेट्स को पचाने में मदद करता है, पहला नंबर पॉइंट। दूसरा, कोशिका की झिल्ली जो होती है, जो सेल मेम्ब्रेन हम बताए थे, उसका भेदन क्षमता, पेनेट्रेशन पावर को बढ़ा देता है और ग्लूकोज का फॉस्फोटीकरण करवाने के बाद ये कोशिकाओं के अंदर आसानी से ग्लूकोज को या दूसरा कोई भी शर्करा, सुक्रोज, गैलेक्टोज, माल्टोज जो भी होगा उसको सेल में, कोशिका में पहुंचाने का काम भी हमारा इंसुलिन ही करता है। तीसरा नंबर पॉइंट है, इंसुलिन जो होता है रक्त में ग्लूकोज के सांद्रण को कम करता है, यानी ज़्यादा ना हो ताकि कम, उसको मेंटेन करके रखता है। अगर खून में शुगर की मात्रा बढ़ जाएगी, ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाएगी तो आप शुगर का मरीज हो जाइएगा, ठीक है। तो उससे बचाने में भी मदद करता है। इतना ही नहीं, ये जो होता है एनाबोलिक एक्टिविटीज को बढ़ाता है और केटाबोलिक एक्टिविटीज जो होते हैं, एनाबोलिक एक्टिविटीज को बढ़ाएगा और केटाबोलिक क्रियाएं जो होते हैं उसको घटाने का काम करता है। उसको क्या करता है, घटाने का काम करता है, कम करने का काम करता है। और मनुष्य में अगर इंसुलिन की कमी हो जाती है तो इंसान शुगर का मरीज होता है, डायबिटीज का मरीज हो जाता है। यह आपको दिमाग में रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, वो क्वेश्चन बेटा देखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, जरा ध्यान से देखिएगा। डिफरेंस बिटवीन मिथाइल अल्कोहल और इथाइल अल्कोहल के बीच क्या अंतर है। मिथाइल दोनों अल्कोहल ग्रुप है, दोनों का केमिकल फार्मूला मैं आपको यहीं से दिखा देता हूं, बहुत सिंपल है। मिथाइल अल्कोहल और इथाइल अल्कोहल के बीच आना ही, ये क्वेश्चन ये नहीं था। कहता है कि मिथाइल अल्कोहल और इथाइल अल्कोहल का पता कैसे लगाएंगे। आपके पास मैं दो सैंपल दे देता हूं, आपको नहीं पता है, उस पर कुछ नहीं लिखा हुआ है। एक बोतल में या एक गिलास में हम मिथाइल अल्कोहल दे दिए, एक गिलास में इथाइल अल्कोहल दे दिए, और आपको बताने के लिए बोले कि ये दोनों में बताओ कि मिथाइल अल्कोहल कौन है और इथाइल अल्कोहल कौन है। तो आपको कुछ नहीं करना है, जो सैंपल दिया हुआ है दोनों का रिएक्शन कर देना है। मान लो बोतल वन है तो आपको पता चलेगा, मैं यहाँ लिख देता हूँ बोतल वन है और यहाँ बोतल टू है, बोतल वन और बोतल टू है। बताना है कि इन दोनों में कौन बोतल में मिथाइल अल्कोहल है और कौन बोतल में इथाइल अल्कोहल है। तो आपको कुछ नहीं करना है, क्या करना है तो vial of vial of winter green test करवा देना है। वाइल ऑफ विंटर ग्रीन के साथ क्या करवाना है, वाइल ऑफ विंटर ग्रीन के साथ आपको रिएक्शन करवा देना है। यहाँ भी वाइल ऑफ विंटर ग्रीन के साथ रिएक्शन करवाइएगा तो पहला वाला में जब रिएक्शन करवाइएगा तो यहाँ पर बेटा बन जाएगा मिथाइल सेलिसाइलेट बन जाएगा, मिथाइल सेलिसाइलेट का फॉर्मेशन हो जाएगा। और मिथाइल सेलिसाइलेट जो आपका पहला में बनेगा, ये बेटा इसका कुछ ना कुछ अडर होता है, कुछ ना कुछ इसका खुशबू होता है, स्मेल होता है, इसके सुगंध या दुर्गंध कुछ ना कुछ होते हैं और इसमें दुर्गंध नहीं आएगा। तो पहला नंबर पॉइंट, आप दोनों बोतल का reaction white vial of winter green के साथ करवा दीजिएगा। करवाने के बाद जो प्रोडक्ट बनेगा वहां से जो प्रतिफल प्राप्त होंगे, तो एक में बेटा दुर्गंध या सुगंध कुछ प्रकार का खुशबू आएगा, तो जिसमें खुशबू आएगा समझ जाइएगा वो मिथाइल अल्कोहल है, और जिसमें खुशबू नहीं आएगा समझ जाइएगा इथाइल अल्कोहल है। बस यही कहानी आपको पूछा गया था, मैंने इसको भी तोड़ के आपको समझा दिया। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, जरा उस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे मेरे भाई। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या दिया गया है, अगला क्वेश्चन आपके पास है बेटा, क्वेश्चन कहता है, क्या क्वेश्चन कहता है, by increasing the temperature the rate of reaction increases. Question पूछ रहा है, कारण बताना है कि जब तापमान को बढ़ाते हैं, किसको बढ़ाते हैं, टेम्परेचर को बढ़ाते हैं, तो बेटा रेट ऑफ रिएक्शन जो होता है अभिक्रिया का वेग बढ़ जाता है। टेम्परेचर बढ़ाने पर रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाता है। क्यों नहीं बढ़ेगा, बढ़ना ही बढ़ना है। जब टेम्परेचर को आप बढ़ा दीजिएगा तो जो रिएक्टेंट्स होंगे, रिएक्टेंट्स के जो मॉलिक्यूल्स होंगे, यानी अभिकारक का जो अणु होगा, ठीक है, रिएक्टेंट्स के जो मॉलिक्यूल्स होंगे, यानी अभिकारक का जो अणु होगा वो अभिकारक के अणु के काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। यानी जो आपके जैसे ही तापमान को बढ़ाइएगा तो अभिकारक के जितने भी अणु है जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहा है उसके अणुओं का जो होगा वो गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगा। जब गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगा तो तेजी से वो प्रोडक्ट में बदलना शुरू करेगा, तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल बढ़ जाएगा, नो डाउट कि नहीं बढ़ेगा। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है वो मैंने यहाँ पर लिख दिया है, ध्यान से देख भी लीजिएगा। ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया का वेग बढ़ जाता है क्योंकि अभिकारक के अणुओं का गतिज ऊर्जा क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। बस वही चीज़ जो मैंने बताया वही लिखना है, ज़्यादा आपको कुछ नहीं लिखना है, केवल ध्यान से सुनते रहिए, दिमाग नहीं लगाना है मेरे भाई, इतना ही क्वेश्चन आएगा। क्या कहता है कि कमरे के तापक्रम पर H2O जो होता है वो आपके H2O किस अवस्था में होते हैं, तो बेटा आपका कमरे के तापमान पर H2O जो होता है वो आपके लिक्विड अवस्था में पाया जाता है और H2S जो है वो गैस के अवस्था में पाए जाते हैं। काहे पाए जाते हैं, तो बेटा H2O जो होता है इसमें कौन सा बॉन्ड बनता है, तो H2O के मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बंधन बनते हैं। यानी वाटर जो दिया हुआ है उसके अणुओं के बीच में अंतरा आणविक हाइड्रोजन बंधन का निर्माण होता है जो मजबूत बंध होता है। इसीलिए रूम के तापमान पर H2O आपको द्रव अवस्था में पाया जाता है और H2S में आपको हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण नहीं होता है। इसमें इसके अणुओं के बीच हाइड्रोजन बंधन बनेगा और इसमें इसके अणुओं के बीच हाइड्रोजन बंधन नहीं बनेगा, हाइड्रोजन बंधन नहीं बनेगा। हाइड्रोजन बंधन मजबूत होता है तो ये द्रव अवस्था में पाया जाता है और ये आपके किस अवस्था में पाए जाते हैं, तो बेटा गैस अवस्था में पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, जरा ध्यान से देख लीजिएगा। एट रूम टेम्परेचर H2O जो होता है वो आपको लिक्विड स्टेट में पाया जाता है, जबकि H2S जो होता है वो बेटा गैसियस स्टेट में क्यों पाए जाते हैं, क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड जो होते हैं वो आपको मॉलिक्यूल्स ऑफ H2O के बीच में बनता है, जबकि इसके बीच में इंटरमॉलिक्यूल्स ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड, इसके बीच में कौन सा बॉन्ड बनता है, तो वांडर वाल्स बॉन्ड बनता है। तो वांडर वाल बल जो है वो आपका कमजोर बल होता है, हाइड्रोजन मजबूत है इसीलिए द्रव मॉलिक्यूल्स को यानी मॉलिक्यूल्स को एक दूसरे के क्लोज रखेगा तो द्रव में पाया जाएगा, और वांडर वाल कमजोर है तो मॉलिक्यूल्स जो इसके अणु जो होंगे एक दूसरे से बहुत दूर हो जाएंगे तो वो आपको गैसियस अवस्था में चला जाएगा, नो डाउट। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है मेरे दोस्त, अगला क्वेश्चन आपके पास क्या दिया हुआ है, बस जैसे बताते हैं उतना ही आंसर लिखिएगा। क्या कहता है कि P H four plus, P H four plus आपके पास क्वेश्चन है, the value of bond angle P H four plus is greater than P H three plus. अब क्या कहता है कि बॉन्ड एंगल, बॉन्ड एंगल यानी बंधन कोण जो होगा वो बेटा पी एच फोर प्लस का जो होता है वो ज़्यादा होता है, और बंधन एंगल, बंधन कोण जो होगा वो किसका, तो पी एच थ्री का आपको कम होंगे। ऐसा क्यों होता है वो भी जान लीजिए। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पी एच थ्री जो होता है बेटा फॉस्फोरस फाइव ए ग्रुप का एलिमेंट है, यहाँ पर एच होगा, यहाँ पर एच होगा, यहाँ पर एच होगा, एक लोन पेयर पाए जाएंगे। तो एक लोन पेयर जो इस पर पाया जाता है पी एच थ्री पर एक लोन पेयर पाया जाता है, और पी एच फोर प्लस पर कोई लोन पेयर नहीं पाया जाता, कोई भी लोन पेयर आपको नहीं पाया जाता है। और लोन पेयर जो होता है वो बॉन्ड एंगल को प्रभावित करता है, बंधन कोण को लोन पेयर प्रभावित करता है, इसीलिए इसका बंधन कोण यहाँ पर लोन पेयर पाया गया है तो इसके बंधन कोण को कमा दिया, और यहाँ पर लोन पेयर नहीं पाया गया है तो इसका बंधन कोण इसके कंपैरिजन में अधिक हो जाएगा। बस याद रखिएगा, पूछेगा क्यों, एक ही लाइन में लिख दीजिएगा कि पी एच थ्री पर लोन पेयर पाया जाता है और लोन पेयर जो होता है वो बेटा बंधन कोण को प्रभावित करता है। इस पर नहीं पाया गया तो इसका बंधन कोण ज्यादा हो गया, इस पर पाया गया इसीलिए इसका बंधन कोण कम हो गया। बात खत्म, इससे ज्यादा आपको कुछ नहीं लिखना है। आगे लिखिएगा बेटा फंस जाइएगा। मैं बहुत ही सुदृढ़ तरीका से बहुत सिंपल शब्दों में आपको बहुत अच्छी तरीका से समझाने का कोशिश किए हैं। पी एच थ्री में क्या कहा है बेटा, पी एच थ्री में पी पर लोन पेयर उपस्थित रहता है, जबकि पी एच फोर में पी पर आपको लोन पेयर उपस्थित नहीं रहता है। लोन पेयर आबंध कोण को प्रभावित करता है और इस प्रकार P H three plus P H three plus से P H four, P H three से पी एच फोर प्लस का आबंध कोण क्या मान क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। जो मैंने बोला वही चीज बताया, आगे कुछ नहीं लिखना है। ज्यादा कुछ लिखिएगा फंस जाइएगा, मैं बार बार कहता हूं इतना ही लिखिएगा जितना मैं आपको बता रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, अगला क्वेश्चन बेटा देख लीजिएगा ध्यान से। क्वेश्चन आपके पास कहता है, क्या कहता है बेटा, गर्म करने पर सफेद जेड एन ओ पीला क्यों हो जाता है, ये भी समझ लीजिएगा। कहता है कि Z N O zinc oxide आपका क्या दिया हुआ है, तो बेटा सफेद है, ये आपका सफेद दिया हुआ है। अब कहता है कि इसको जब हम गर्म करते हैं, जैसे ही गर्म कीजिएगा बेटा तो ये आपके टूट जाएंगे, जेड एन टू प्लस में टूट जाएंगे, यहाँ पर हाफ ओ टू में चेंज हो जाएगा, ठीक है, जेड एन टू प्लस और यहाँ पर टू प्लस में टूटेगा तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर भी हो जाएगा। अब ये जेड एन टू प्लस जो टूटा, ये जेड एन टू प्लस जो आपको टूट रहा है, ये जेड एन टू प्लस क्या करेगा, तो जो आपके क्रिस्टल होते हैं इस क्रिस्टल के किसी स्थान पर जाके ये फंस जाएगा। जेड एन टू प्लस यहाँ पर फंस गया और जहाँ पर फंसा वहाँ पर किसका निर्माण किया, तो एफ केंद्र का निर्माण कर लेता है, एफ सेंटर का निर्माण कर लेता है। और चूंकि इसका रंग पीला होता है इसीलिए व्हाइट से क्या हो जाता है, तो पूरा क्रिस्टल आपका पीला हो जाता है, पूरा क्रिस्टल क्या हो जाता है, पीला हो जाता है। तो ऐसा हुआ कैसे, तो हुआ इस वजह से क्योंकि जब हम जिंक ऑक्साइड जो व्हाइट कलर का था, पहले सफेद रंग का था, जैसे ही मैंने उसको हीट किया तो यहां से हमको मिल क्या गया, जेड एन टू प्लस मिल गया। क्या मिल गया, जेड एन टू प्लस मिल गया। और ये जेड एन टू प्लस यहां से उठकर कहां फंस गया, तो क्रिस्टल में जाके किसी एक बिंदु पर फंस गया और जिस बिंदु पर फंसा उस बिंदु, उस बिंदु को क्या कहा गया, एफ केंद्र कहा गया। और जेड एन टू प्लस का रंग पीला था इसीलिए पूरे क्रिस्टल को क्या कर दिया, पीला रंग में बदल दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, <clears throat> जरा ध्यान से देखिएगा, ये सारे चीज हमने हिंदी इंग्लिश में आपको लिख दिया है। अगला क्वेश्चन जो आपके पास दिया गया है मेरे भाई, उसको ध्यान से देखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या दिया गया है, क्वेश्चन है बेटा आपके पास कि धात्विक चालक और वैद्युत अपघटनी चालक के बीच में अंतर बताइए। तो बहुत आसान सा चीज है, आपको मेटेलिक कंडक्टर और इलेक्ट्रोलाइटिक के बीच अंतर पूछ रहा है। तो बेटा पहले तो इधर लिख दीजिएगा, एक तरफ धात्विक लिख दीजिएगा कंडक्टर, एक तरफ धात्विक लिखना है और दूसरे तरफ आपको क्या लिखना है मेरे भाई, तो इलेक्ट्रोलाइटिक लिखना है। दूसरे तरफ क्या लिखना है, इलेक्ट्रोलाइटिक जो होगा यानी इसके विषय में, यानी अपघटनी, अपघटनी के विषय में लिखना है तो दो चीज लिख दीजिएगा। पहला नंबर पॉइंट, ये बेटा ठोस में काम करता है। किसमें काम करता है? ठोस में काम करेगा या आपके द्रव में काम करेंगे। ये ठोस में काम करेगा, ये द्रव में काम करेगा। दूसरा नंबर पॉइंट, इसमें धात्विक में जो करंट ढोया जाता है वो किसकी मदद से ढोया जाता है? तो इसमें बेटा मुक्त इलेक्ट्रॉन की मदद से ढोया जाता है। इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन के गमन से होगा और इसमें जो होगा वो आपके मुक्त आयंस की मदद से होंगे। किससे होंगे? तो इसमें जो मुक्त आयंस होगा वो ढोने का काम करेगा। ठीक है। तीसरा नंबर पॉइंट, जब किसी ठोस पदार्थ से इलेक्ट्रिक करंट को ढोया जाता है तो ठोस पदार्थ के नेचर में कोई परिवर्तन नहीं होता, ठोस पदार्थ के प्रकृति में परिवर्तन नहीं होता है। लेकिन जब तरल पदार्थ से इलेक्ट्रिक करंट को प्रवाह का प्रवाह करवाया जाता है तो तरल पदार्थ के जो आयंस होते हैं उसके आयंस में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, उसके आयंस में क्या होगा? परिवर्तन हो जाएगा। चौथा नंबर पॉइंट, ठोस में जो इलेक्ट्रिक करंट का चालकता होगा वो बहुत ज़्यादा होगा और द्रव में जो एक वैद्युत यानी वैद्युत धारा का चालकता होगा वो द्रव में आपको बहुत कम होंगे, द्रव में कम होंगे, ठोस में बहुत ज़्यादा होगा। ठीक है, यहाँ पर जब टेम्परेचर बढ़ाइएगा, यहाँ पर जब टेम्परेचर बढ़ाइएगा तो इसका जो होगा टेम्परेचर बढ़ाने पर इसका अवरोध बढ़ जाएगा, यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ाइएगा तो इसका वैद्युत धारा का प्रवाह बढ़ जाएगा। तो मैंने बहुत सारे पॉइंट ऐसे भी बता दिया और यहाँ पर लिख के भी ला दिया हूँ। पहला नंबर पॉइंट कहता है कि धातुओं में चालकता इलेक्ट्रॉन प्रवाह के कारण होता है और धातुओं में इलेक्ट्रॉन प्रवाह के कारण होगा, इसमें आयनों के गति के कारण वैद्युत अपघटनी चालकता होता है, इसमें आयंस के कारण होगा, इसमें इलेक्ट्रॉन के कारण होगा। कहता है चालक के रासायनिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता है, यहाँ पर रासायनिक गुण जो होता है वो आपका चेंज कर जाता है, किसमें? इलेक्ट्रोलाइटिक में। कहता है इसमें पदार्थ का स्थानांतरण नहीं होता है, इसमें बेटा धातु एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, मेटल में इलेक्ट्रॉन एक जगह पदार्थ नहीं स्थानांतरित होगा, यहाँ पर आयंस एक जगह से दूसरे जगह स्थानांतरित होने का काम करते हैं। हम नहीं बता रहे हैं, ये सारे कहानी जो है वो आपको बताया था, कौन बताया था? माइकल फैराडे ने बताया था। अगला कहानी आपको क्या कहता है कि धातु में उत्पन्न प्रतिरोध कर्नल दोलन के कारण होता है और इसके अंतर आयन आकर्षण के कारण आपका प्रतिरोध उत्पन्न होता है। ताप बढ़ाने पर धातुओं का प्रतिरोध बढ़ जाता है, यहाँ ताप बढ़ाने पर धातुओं का प्रतिरोध कम हो जाता है। टेम्परेचर बढ़ाइएगा तो धातु का रेसिस्टेंस बढ़ जाएगा, इसका रेसिस्टेंस कम जाएगा। अब कहता है धात्विक चालकता ज़्यादा होती है, धात्विक की चालकता ज़्यादा होती है और वैद्युत अपघटनी की चालकता कम होती है। ये तो रहा हिंदी का कहानी, मैंने इंग्लिश में भी लिख दिया है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं, इंग्लिश हिंदी दोनों का कहानी आपका खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास जो दिया गया है, अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या है, जरा गौर से देख लीजिएगा, बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है और सारे क्वेश्चन मैं इस तरीका से एक्सप्लेन कर रहा हूं कि आपको कहीं दिक्कत ना हो। एनिलीन कहता है कि सॉल्युबल है किसमें, एचसीएल में। बेटा एनिलीन जो होगा, एनिलीन वो आपको मैं एनिलीन का स्ट्रक्चर बना देता हूं, पहले देख लीजिएगा ध्यान से। ये आपके बेटा एनिलीन होते हैं, ये आपके एनिलीन होते हैं, इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। तो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पाए जाने के कारण ये आपका बेस हो गया और एचसीएल आपका क्या हो गया, एसिड हो गया। तो बेस और एसिड आपस में रिएक्शन करके क्या, क्या बना लेता है बेटा, सॉल्ट और वाटर बना लेता है। तो आराम से बन जाएगा।
दोनों आपस में क्यों रिएक्टिव हो जाएंगे? क्योंकि एनिलीन आपके क्षारीय प्रवृत्ति के होते हैं और एच सी एल आपको अम्लीय होता है। अम्लीय और क्षारीय आसानी से आपस में मिल जाएगा और क्या बना लेगा? अम्लीय और क्षारीय को मिला दीजिएगा तो आपको लवण बना लेगा और जल बना लेगा। मैंने यहाँ पर रिएक्शन आपको लिख दिया है, आप ध्यान से देख लीजिएगा। आर एन क्या कहता है, आर एन एस टू को एच सी एल के साथ रिएक्शन करवाइएगा तो फटाफट ये बन जाएगा, इसीलिए आसानी से डिजॉल्व हो जाता है। एक एसिड है और दूसरा बेस था। आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है मेरे भाई, वो ध्यान से देख लीजिएगा। आपके पास पूछा गया है कि आप हिमांक में अवनमन यानी डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट से क्या समझते हैं, तो ये भी समझ लीजिएगा। क्या किया जाता है, किसी भी विलयन के अंदर, किसी भी विलयन के अंदर अवाष्पशील यानी नॉन वोलेटाइल, अवाष्पशील यानी नॉन वोलेटाइल विलय पदार्थ को आप अगर मिला देते हैं तो उसका वाष्प दाब में कमी आ जाता है और वही वाष्प दाब में जो कमी आता है उसी को क्या कहा जाता है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट कहा जाता है। एक बार और रिपीट कर देता हूं, किसी भी विलयन के अंदर अवाष्पशील विलय पदार्थ को मिलाने के बाद उसके जो आपके <clears throat> क्या दिया गया फ्रीजिंग पॉइंट है, वो उसके फ्रीजिंग पॉइंट में कमी आ जाना ही डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट कहलाता है। और इसके लिए आपको फॉर्मूला क्या होता है कि डेल टी एफ जो होता है वो के एफ और गुने एम के बराबर होता है, के एफ गुने एम के बराबर होगा। जहां पर के को क्या कहा जाता है, तो के को बेटा क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट आपको के को कहा जाता है, क्रायोस्कोपिक स्थिरांक के को कहे जाते हैं। हिंदी इंग्लिश वही कहानी है, स्थिरांक कहे जाएंगे। एम आपके क्या हो जाएगा, तो बेटा मोललता हो जाएगा, एम आपके मोललता हो जाएंगे। जब 100% डिसोसिएशन होगा, 100% कोई भी चीज टूटेगा, 100% कोई भी चीज जुटेगा, तब ये फॉर्मूला काम में आएगा। जब 100% नहीं होगा तो आई लगा दीजिएगा, ये आपका वन टॉप गुणक होता है। क्या होता है, वन टॉप फैक्टर होता है। ये आपके क्या होते हैं, तो वन टॉप फैक्टर हो जाते हैं, ये वन टॉप गुणज है, ये इसके बराबर होता है। तो ये आपके फॉर्मूला होते हैं, आपको समझ में आ गया होगा। और यही बेटा क्या कहलाता है, तो depression in freezing point del T F को ही कहा जाता है। किसको कहा जाता है, डेल टी एफ को ही कहा जाता है, नो डाउट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास देखिएगा, ये सारे चीज़ मैंने लिख दिया है, सारा फॉर्मूला जितने कहानी है आपको सब चीज़ याद होगा, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगा। एक एक चीज़ हिंदी इंग्लिश में लिख दी है, बस ध्यान से समझ लेना है। अब आपके पास बेटा अगला क्वेश्चन क्या है, इलेक्ट्रोकेमिकल बैलेंस क्या होता है। इलेक्ट्रोकेमिकल बैलेंस क्या होता है, एक लाइन में समझ लीजिएगा। इलेक्ट्रोकेमिकल बैलेंस किसको कहा जाता है बेटा, जब एक एम्पियर के करंट को, एक एम्पियर के करंट को जब एक सेकेंड तक प्रवाहित करवाया जाए, एक एम्पियर के धारा को एक सेकेंड तक, एक एम्पियर के धारा को एक सेकेंड तक अगर प्रवाहित किया जाता है तो इलेक्ट्रोड की कितनी मात्रा यानी किसी भी धातु की कितनी मात्रा इलेक्ट्रोड पर एकत्रित करवा दिया जाता है, उसी को क्या कहा जाता है, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट यानी विद्युत रासायनिक तुल्यांक। समझ में आ गया होगा। एक बार और रिपीट करता हूं, ध्यान से सुन लीजिएगा।
जब एक एम्पियर के धारा को एक सेकंड तक प्रवाहित करवाया जाता है तो किसी भी धातु का कितना मात्रा इलेक्ट्रोड पर एकत्रित होता है, वही आपको क्या कहलाता है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहलाता है। नंबर वन चीज। दूसरे तरीका से ऐसे भी इसको प्रभावित कर सकते हैं कि जब कोई भी धातु, कब, जब कोई भी पदार्थ यानी धात्विक पदार्थ एक मोल इलेक्ट्रॉन को, एक मोल इलेक्ट्रॉन को या तो लेकर या एक मोल इलेक्ट्रॉन को देकर, एक मोल इलेक्ट्रॉन को लेकर या एक मोल इलेक्ट्रॉन को देकर किसी भी इलेक्ट्रोड पर एकत्रित होता है, उसी को क्या कहा जाता है, तो विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहा जाता है। नो डाउट, नो डाउट, बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। यही आपको कहानी दिया गया है। एक एम्पियर की विद्युत धारा सेकेंड, एक सेकेंड तक प्रवाहित करने पर मुक्त पदार्थ की मात्रा विद्युत रासायनिक तुल्यांक कहलाता है। कहता है किसी पदार्थ की वह मात्रा जो एक मोल इलेक्ट्रॉन को त्याग कर या एक मोल इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर उस पदार्थ का रासायनिक तुल्यांक कहलाएगा। दूसरा नंबर पॉइंट। तीसरा कहता है किसी पदार्थ का विद्युत रासायनिक तुल्यांक जेड जो होगा वो किसके बराबर होगा, मैंने लिख दिया है ई बराबर जेड आई टी, यानी करेंट को ज़्यादा देर तक आप फ्लो करवाइएगा, ज़्यादा देर तक, कम ही करेंट है, ज़्यादा देर तक फ्लो करवाइएगा तो मेटल ज़्यादा एकत्रित होगा। कम समय है, ज़्यादा करेंट को फ्लो करवा दीजिए तब भी आपका मेटल ज़्यादा एकत्रित होगा। यह आपको दिमाग में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या है, वो 5 मार्क्स का क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। अब आपके पास क्या कहता है क्वेश्चन बेटा, क्या दिया हुआ है जरा गौर से देखिएगा। क्वेश्चन कहता है सेमीकंडक्टर क्या होता है और describe the two main types of semiconductor, differentiate their conductivity on mechanism. मैंने बताया था सेमीकंडक्टर क्या होता है, तो जिसकी कंडक्टिविटी रेंज कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में हो, यानी जिसका जो चालकत्व का, चालकत्व का जो रेंज हो वो आपके किसके बीच में हो, तो कंडक्टर और इंसुलेटर। वैसे तो ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बता दिया है और समझा भी दिया है, तो चलिए मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ। वैसे तो क्वेश्चन ये पूछा गया था आपको। अब कहता है बेटा कि सेमीकंडक्टर क्या होता है, तो सेमीकंडक्टर जिससे पूर्ण रूपेण यानी न ज़्यादा और न कम, बीच बीच का करंट का फ्लो हो उसको सेमीकंडक्टर कहा जाता है। नो डाउट आप सब समझ रहे हैं। पी टाइप का सेमीकंडक्टर और एन टाइप का सेमीकंडक्टर बनते किससे हैं, तो जर्मेनियम और सिलिकॉन से बना होता है बेटा। अब ये जर्मेनियम और सिलिकॉन का डोप करवा देंगे, किससे डोप करवा देंगे, थ्री ए ग्रुप से, यानी थ्री ए ग्रुप कहने का मतलब हो गया बात बाल गंगा इंडियन तिलक से आप डोप करवा दिए। बाल गंगा इंडियन तिलक से आप क्या कीजिए, डोप करवा दीजिए। जैसे ही बाल गंगा इंडियन तिलक से डोप करवाएंगे यानी इसमें अशुद्ध तत्व मिला देंगे, तो उसके बाद जो आपका सेमीकंडक्टर बनेगा वो पी टाइप का सेमीकंडक्टर बन जाएगा। और पी टाइप में जो होल्स होते हैं, छिद्र होते हैं, यही इलेक्ट्रिक करंट को ढोने का काम करता है। अगला नंबर पॉइंट आपको दो तरह का, एक ये हो गया, दूसरा आपके क्या होते हैं, तो इसको बेटा डोप करवाते हैं। किसके साथ डोप करवाना यानी अशुद्ध करवाना, किसके साथ, तो फोर ए ग्रुप के साथ। तो फोर ए ग्रुप में आपका क्या आता है, तो फोर ए था फाइव ए ग्रुप के नाना पापा आंटी सब बीमार, नाना पापा आंटी सब बीमार, नाना पापा आंटी सब बीमार। अब इससे डोप करवा दीजिएगा, जैसे ही इससे डोप करवाइएगा तो यहाँ से बेटा एक टाइप का सेमीकंडक्टर आएगा जिसको एन टाइप सेमीकंडक्टर बोलते हैं। और एन टाइप सेमीकंडक्टर में जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होता है वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स ही आपको इलेक्ट्रिक करंट को ढोने का काम करता है। इतना ही कहानी है, ज़्यादा कुछ लिखिएगा बिल्कुल फंस जाइएगा, ये दिमाग में रखिएगा जितना मैंने बताया है। और उसी कहानी को मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है, हिंदी में लिखा गया है, वही कहानी आपको इंग्लिश में लिखा गया है। इससे ज़्यादा आप नहीं लिखेंगे, ज़्यादा लिखिएगा तो बेटा फंस जाइएगा, ये बार बार मैं कहता हूँ। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है वो जरा गौर से देख लीजिएगा। क्वेश्चन कहता है कि give an example of solution, gas जो है वो सॉलिड पर है, तो हाइड्रोजन गैस को पैलेडियम पर इकट्ठा कर दो। एक एग्जाम्पल है आपके पास, मैंने दे दिया है। हाइड्रोजन गैस को पैलेडियम मेटल पर क्या कीजिए, आप इकट्ठा कर दीजिए, तो पैलेडियम आपका धातु है, हाइड्रोजन गैस है जो पैलेडियम पर जाकर अधिशोषित हो अधिशोषित हो जाता है। तो यही एक एग्जाम्पल था, बहुत ही पूछता है, ये बराबर पूछता है, इसीलिए मैंने इसको रखा था क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि बेसीमेराइजेशन विधि से धातु का शोधन कैसे किया जाता है, तो वो भी मैं समझा दिया हूँ बहुत कम शब्दों में। बेसीमेराइजेशन में बेटा क्या होता है ध्यान से देख लीजिएगा। क्या कहता है, बेसीमेराइजेशन विधि से धातु के शोधन की प्रक्रिया बेसमर परिक्रमक से कराई जाती है। बेसमर के रिएजेंट्स होते हैं। बेसीमेराइजेशन यानी आपका नाम से रिएक्शन दिया गया है, उसमें बेटा बेसमर रिएजेंट्स होते हैं। किसी भी धातु का या जो आपका धातु जिस ओर से प्राप्त करना है आपको, उसका क्या किया जाता है, तो बेसमर रिएजेंट जो बेसमर का अभिकर्मक है उससे उसका रिएक्शन करवा देते हैं और अशुद्ध धातु को पिघलाकर द्रव्य में वायु का झोंका प्रवाहित करवाता है। यानी जो अशुद्ध धातु है, जैसे मान लीजिए कि कोई धातु है उसमें कार्बन और सील, कार्बन और सील, सल्फर और कार्बन, ये सब आपके उसके अशुद्ध पदार्थ है। तो सल्फर को क्या करेंगे, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करवाएंगे, सल्फर डाइऑक्साइड बन जाएगा। कार्बन को ऑक्सीजन के साथ, यानी आपको करना क्या होगा, तो ये तो मैंने ऐसे बता दिया, ऐसा नहीं होता है। आपको करना क्या है जरा ध्यान से सुनिएगा कि जो आपके ओर दिए गए हैं पहले उस ओर को क्या करो बेटा, जो ओर आपको दिया गया है उस ओर को क्या करो कि बेसमर्स रिएजेंट के साथ अभिक्रिया करवा दो, ठीक है। अभिक्रिया करवाने के बाद, अभिक्रिया जब आप करवा दीजिएगा तो अभिक्रिया करवाने के बाद आपका कुछ ना कुछ प्रोडक्ट मिलेगा। उस प्रतिफल को क्या करो, किसी कंटेनर में डाल दो। जैसे मैंने इस कंटेनर में उसको भर लिया और भरने के बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ ध्यान से देख लीजिएगा, जैसे मैंने सल्फाइड ओर में बताया था, यहाँ पर ऐसे करके भर लिए और यहाँ से बेटा गर्म हवा का झोंका देंगे। क्या देंगे, गर्म हवा का झोंका देंगे और इसमें भरा हुआ है तो जैसे ही आप गर्म हवा का झोंका दीजिएगा तो गर्म हवा के झोंका देने के बाद जो अशुद्ध तत्व पाए जाते हैं उसमें सल्फर और कार्बन, वो सल्फर और कार्बन जो गर्म हवा दे रहे हैं उस ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके सल्फर डाइऑक्साइड बना के अशुद्ध तत्व बाहर हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड बना के वहां से बाहर हो जाता है और जो आपको मेटल चाहिए वो मेटल आपको प्राप्त हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है बेटा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, लेकिन पूछता है, मैं बार बार कहता हूँ पावर अल्कोहल किसको कहा जाता है? तो बहुत ही सिंपल चीज है, बहुत ही सिंपल चीज है। पावर अल्कोहल आपको क्या होता है, तो बेंजीन का बना हुआ है, स्पिरिट का बना हुआ और पेट्रोल का बना हुआ, यानी तीन चीज, स्पिरिट, बेंजीन और पेट्रोल, इन तीनों के मिक्सर से जो अल्कोहल बनता है उसी को पावर अल्कोहल बोलते हैं। क्या कहा जाता है? पावर अल्कोहल। नाम है पावर अल्कोहल तो पावरफुल होगा, शक्तिशाली होगा। शक्तिशाली चीज़ का उपयोग शक्ति प्रदान करने के लिए किया जाता है, उसे शक्ति ही लिया जा सकता है। तो ये बेटा क्या करता है, चूंकि शक्तिशाली है तो पावर अल्कोहल में बेंजीन, पेट्रोल और स्पिरिट मिला हुआ है, तीनों के तीनों शक्तिशाली फ्यूल है, तो ये इंजन को दौड़ाने के काम में आता है। और चूंकि ये पावर प्रोडक्शन में काम में आता है, यानी इसका इस्तेमाल आपको पावर प्रोडक्शन, बिजली उजली के उत्पादन में भी कर सकते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया है, पावर अल्कोहल रखा गया है। समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आपके पास कहा जाता है विटामिन क्या होते हैं, तो विटामिन बता एक ऐसे कार्बनिक यौगिक होता है। विटामिन हमारे बॉडी का एक ऐसा कार्बनिक यौगिक होता है जो हमारे बॉडी का, हमारे शरीर का जितने भी जीव है, चाहे वो जानवर हो, मनुष्य हो, जो भी हो, तो कहता है कि उसके ग्रोथ और डेवलपमेंट को, उसका जो वृद्धि होगा और उसका विकास होगा, उसको नियंत्रित करने का काम कौन करता है, विटामिन करता है। ठीक है, तो विटामिन ऐसे कार्बनिक यौगिक है जो किसी भी जानवर या किसी भी जन जंतु या मनुष्य का क्या करता है, तो विकास करने का काम करता है, उसमें वृद्धि करने का काम करता है, उसी को विटामिन कहा जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि विटामिन्स का निर्माण बेटा हमारे शरीर में नहीं होता है, विटामिन्स हमारे शरीर में नहीं बनते हैं। तो विटामिन्स आते कहाँ से हैं, तो विटामिन जो हम डाइट खाते हैं, बाहर से जो खाते पीते हैं, उससे हमको विटामिन्स प्राप्त होता है। यह आपके दिमाग में बिल्कुल हो जाना चाहिए, दिमाग में डाल लीजिएगा एक एक चीज़ जितना बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा आपको जानने की आवश्यकता नहीं है। अगर इससे ज़्यादा जानने की कोशिश कीजिएगा तो बेटा फंसिएगा, तो वो आपकी जवाबदेही है, मेरी जवाबदेही नहीं होगी। मैं उस समय भी आज जैसे चिल्ला रहा हूँ कि बेटा फिजिक्स देख लो, मैथ देख लो, मैंने जो भी पढ़ाया है पहले से रखा गया है, क्वेश्चन देख लीजिए। अब बहुत सारे बच्चे हमारे अगर नहीं बना के आए होंगे तो इसमें मेरी क्या गलती है, मेरा जो काम था मैंने बहुत ईमानदारी और निष्ठापूर्वक किया, आपका भी काम है, आप भी ईमानदारी से कीजिए। अब आपके पास क्या कहता है, निस्तापन क्या होता है, तो कैल्सिनेशन क्या होता है मेरे भाई, वो आपको मैं समझाता हूँ। कैल्सिनेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हैलाइड ओर और कार्बोनेट ओर, हैलाइड ओर और कार्बोनेट ओर, यानी हैलाइड जैसे जिंक कार्बोनेट ले लिए बेटा, जिंक कार्बोनेट को क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है, गर्म किया जाता है किसके, उसके मेल्टिंग पॉइंट के नीचे, मेल्टिंग पॉइंट के नीचे, मेल्टिंग पॉइंट से कम में, यानी उसको गर्म करेंगे किसको, आपका सल्फाइड या कार्बोनेट और हैलाइड और, ध्यान से रखिएगा, यहां पर मैं लिख देता हूं कार्बोनेट और हैलाइड और, सब जगह नहीं लगता है, कार्बोनेट और हैलाइड और जितना भी आपको दिया गया है, कार्बोनेट और हैलाइड जितने भी अयस्क आपको दिए गए हैं, जैसे मैंने एक एग्जांपल लिया, जिंक सल्फाइड को हमने गर्म किया मेल्टिंग पॉइंट के नीचे, कब, हवा के अनुपस्थिति में, याद रखिएगा हवा के अनुपस्थिति में, हवा के अनुपस्थिति में आप अगर गर्म करेंगे तो गर्म करने के बाद बेटा आपको क्या मिलेगा, तो जिंक ऑक्साइड मिल जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से बाहर निकल जाएगा। तो इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है, कैल्सिनेशन कहा जाता है। तो कैल्सिनेशन निस्तापन एक ऐसी प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया में हवा के अनुपस्थिति में कार्बोनेट अयस्क को या फिर हैलाइड अयस्क को उसके पिघलन बिंदु के नीचे गर्म किया जाता है तो वो धातु के ऑक्साइड में चेंज कर जाता है, छिद्रयुक्त बन जाता है और वहां से आपको कार्बन डाइऑक्साइड या हैलोजन ग्रुप होगा तो वो आपको बाहर निकल जाता है। इसी को क्या कहा जाता है, निस्तापन कहा जाता है। मैंने एक एग्जाम्पल दे दिया है, यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल देके हमने समझा दिए हैं, यहाँ से भी आप समझ सकते हैं। वही चीज़ बताए हैं जो आपको पढ़ना है, एक्स्ट्रा नहीं दिमाग। वायु की अनुपस्थिति में सांद्रित अयस्क को द्रवणांक से कम यानी मेल्टिंग पॉइंट से नीचे गर्म किया जाता है तो गर्म होने के बाद क्या मेटल ऑक्साइड में चेंज कर जाता है। एग्जाम्पल देख लीजिए, जिंक कार्बोनेट का मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, एल्युमिनियम ऑक्साइड दिया हुआ है इसका एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, आयरन का एग्जाम्पल, फेरस का एग्जाम्पल है, लीड नाइन लीड कार्बोनेट का एग्जाम्पल है, कैल्शियम कार्बोनेट का एग्जाम्पल है। बहुत सो मेनी एग्जाम्पल्स है, आप यहाँ से देख के बिल्कुल समझ सकते हैं, नो डाउट। नए जो भी बच्चे आएंगे बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बहुत जल्दी बहुत कुछ स्टार्ट होने वाला है sharda classes पर, उस पर जरूर ध्यान देंगे आप लोग हमारे प्यारे बच्चों। नॉन स्टोइचियोमेट्री डिफेक्ट क्रिस्टल में क्या होता है, स्टोइचियोमेट्री में क्या होता है बेटा, नंबर ऑफ पॉजिटिव आयंस जो होता है वो नंबर ऑफ निगेटिव आयंस के बराबर होगा। और जो नॉन स्टोइचियोमेट्री होगा उसमें पॉजिटिव आयंस का क्रिस्टल में पॉजिटिव आयंस 100 है तो निगेटिव आयंस 100 नहीं होगा, 99 हो सकता है, 101 हो सकता है, उसी को नॉन स्टोइचियोमेट्री दोष कहा जाता है, जिसमें पॉजिटिव और निगेटिव की संख्या समान नहीं होते हैं। बस इतना याद है तो लिख दीजिएगा, इससे ज़्यादा लिखना नहीं है, उसी चीज़ को मैं शब्दों में लिख दिया हूँ। वह दोष जिसमें धनायन और ऋणायन का अनुपात ठोस के आदर्श अनुपात द्वारा प्रदर्शित अनुपात से भिन्न हो जाता है। यानी कहने का मतलब यह है बेटा, मान लो कि कोई क्रिस्टल था, उसमें मान लो कि NaCl एक क्रिस्टल ले लेते हैं, NaCl एक क्रिस्टल है, इसमें बेटा Na plus का संख्या मान लो Na plus और Cl minus ये आपको दिया गया था, तो दोनों अगर मान लो स्टोइचियोमेट्री है तो 10 ये होगा 10 ये होगा, तो 10 10 कट के क्या आया, वन is to one आ गया, वन is to one. और जैसे ही ये नॉन स्टोइचियोमेट्री होगा तो प्लस और माइनस चेंज कर जाएगा, दोनों का संख्या चेंज कर जाएगा, प्लस का भी और माइनस का भी। तो इस जब इन दोनों का रेशियो तब निकालिएगा नॉन स्टोइचियोमेट्री में, तो वहाँ तो समान था तो कट के 1 आ गया। यहाँ क्या होगा, ये अगर 10 होगा तो ये क्या होगा, 9 होगा या 11 होगा, तो मान लो इसको हम 12 कर देते हैं, ये आपका क्या सी एल माइनस बढ़ गया, तो ये क्या आ गया पाँच बट्टा क्या आ गया छः आ गया, तो पाँच बट्टा छः आ वन बट्टा वन दोनों अंतर आ गया ना, तो ये दोनों क्या है आपस में डिफरेंट है, इसी को नॉन स्टोइचियोमेट्री दोष कहा जाता है। यानी कहने का मतलब यह है कि जब कोई भी क्रिस्टल, जब कोई भी क्रिस्टल पूर्ण रूपेण स्टेबल फॉर्म में था तो उसमें बेटा जितने धनायन थे, या मान लो धनायन और ऋणायन का कोई संख्या रहा होगा, कुछ ना कुछ रहा होगा, उसमें धनायन भी या ऋणायन भी, वो दोनों का रेशियो निकाल लीजिए। और जब उसी क्रिस्टल को नॉन स्टोइचियोमेट्री में चेंज कर दीजिएगा तो वहां पर धनायन और ऋणायन का अनुपात आप निकालिएगा, तो पहले वाले के कंपेरिजन में बाद वाला का अनुपात समान नहीं होगा, उसी को नॉन स्टोइचियोमेट्री बोलेंगे। दूसरे शब्दों में सीधा जान लीजिए, जिसमें धनायन और ऋणायन दोनों के संख्या भिन्न होते हैं, दोनों के संख्या समान नहीं होते हैं, उसी को नॉन स्टोइचियोमेट्री दोष कहा जाता है। बिल्कुल समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास दिया गया है। क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन आपके पास दिया गया है कि रॉल्स का law relative lowering in vapour pressure से क्या समझते हैं, तो कुछ नहीं समझते हैं मेरे भाई। आपके पास क्या करना है, सॉल्यूशन ले लेना है। जैसे ही आप मेरे भाई सॉल्यूशन लीजिएगा, सॉल्यूशन लेने के बाद मैं मान लेता हूं कि ये आपका सॉल्यूशन है। इस सॉल्यूशन में बेटा मान लीजिए कि पी नॉट इसका जो है वो पी नॉट इसका क्या है, तो वेपर प्रेशर है, पी नॉट वेपर प्रेशर है सॉल्यूशन का, ठीक है। जब ये सॉल्यूशन अब सिंपल लिया गया था तब। अब इसमें क्या करो, कुछ नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को मिला दो। किसको मिला दो, non volatile solute. Non volatile यानी अउड़नशील, अउड़नशील आपके विलय पदार्थ को मिला देना है। अउड़नशील विलय पदार्थ को मैंने मिला दिया। अब अउड़नशील यानी पीला वाला का अउड़नशील को मिला दिए, तब इसका वेपर प्रेशर क्या हो गया, वी एस हो गया। यानी आपका जो कहानी था, पहले वेपर प्रेशर पी नॉट था, ठीक है, जो आपका पहले का था, बाद में आपका क्या हो गया, तो पी एस हो गया। बाद में आपका क्या हो गया, तो वेपर प्रेशर आपका पी एस हो गया। यानी पहले के कंपैरिजन में जो बाद का वेपर प्रेशर होगा वो कम जाएगा, बाद का क्या हो जाएगा, कम जाएगा। तो कैसे कैसे कमा, वही रॉल्स ने बताया था। रॉल्स क्या बताया था वो ध्यान से सुन लीजिएगा। रॉल्स बताया कि किसी भी विलयन के अंदर, किसी भी विलयन के अंदर अवाष्पशील विलय पदार्थ को मिला दिया जाता है। किसी भी विलयन के अंदर अवाष्पशील विलय पदार्थ को मिला दिया जाता है तो जो वेपर प्रेशर वाष्प दाब विलयन का था उसके वाष्प दाब कम जाते हैं, और वो जो कमता है वह विलय पदार्थ के मूल प्रभाज के सीधा समानुपाती होता है, ऐसा रॉल्स ने बताया था। एनसीईआरटी बुक लिखता है। अब उसी के हिसाब से रॉल्स क्या बताया, तो पहले बेटा प्रेशर आपको इतना था, अब इसमें क्या किए तो प्रेशर जब नॉन वोलेटाइल को मिला दिए तो इतना हो गया, तो आप बाद में प्रेशर कुछ ना कुछ हो गया होगा, लेकिन पहले वाला से बाद का प्रेशर घटा ही होगा। क्यों घटा होगा? क्योंकि अउड़नशील पदार्थ को मिला रहे हैं। अउड़नशील न उड़ेगा, जब उड़बे नहीं करेगा तो वाष्प नहीं बनेगा, और जब वाष्प बनेगा नहीं तो वाष्प दाब का निर्माण नहीं होगा, और जब वाष्प दाब का निर्माण नहीं होगा तो पहले के कंपेरिजन में बाद का वाष्प दाब क्या हो जाएगा, कम जाएगा। तो पी नॉट से पी एस आपका छोटा होगा। अब बट्टा में टोटल क्या था, तो पी नॉट था। ये जो होगा वो किसके बराबर होगा, तो ये सारा कहानी किसके कारण हो रहा है मेरे भाई, तो ये सारा कहानी इसके कारण हो रहा है। तो इसके मोलों का संख्या, मोल प्रभाव, तो इसका क्या होगा, एन बट्टा small N plus capital N, यानी ये आपके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाते हैं। विलय के मोलों का संख्या बट्टा विलायक के मोलों का संख्या आप प्लस विलय के मोलों के संख्या के बराबर होता है। और इसी को यह आपका क्या है, तो इसे ये पहले प्रेशर इतना था, बाद में इतना हो गया, तो ये प्रेशर घटा, तो प्रेशर जो घट रहा है इसको लोअरिंग इन वेपर प्रेशर बोले, ये आपका लोअरिंग इन वेपर प्रेशर हो गया। ध्यान से समझिएगा। अब ये भी प्रेशर और ये भी प्रेशर, जी दोनों प्रेशर को हमने रिलेट कर दिया। जब प्रेशर का रिलेशन प्रेशर से किया जाएगा तो इसी को बेटा क्या कहा जाएगा, relative lowering in vapour pressure. और यही नियम आपको रॉल्स ने बताया था कि अगर किसी भी विलयन में अवाष्पशील विलय पदार्थ को मिला दिया जाता है तो उसके वाष्प दाब में जो कमी आता है वह विलय के मोल प्रभाज के सीधा समानुपाती हो जाता है। मैंने लिख के भी लाया है, ध्यान से देख लीजिएगा, जो मैं समझाया हूं वही। किसी भी विलायक का वाष्प दाब में होने वाला अपेक्षित नमन घुलकोल अंश के बराबर होता है, मैंने यहाँ पर लिख दिया है। यहाँ पर पी नॉट होगा, यहाँ पी एस होगा, यहाँ पी नॉट होगा, एन बट्टा एन इसके बराबर होता है। कहानी खत्म हो गया, ठीक है। आप इसको देख लेंगे, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। नए जो भी बच्चे हैं वो बेटा और पुराने बच्चे बिल्कुल एक्टिव होकर देखेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आपको सब चीज़ समझ में आएगा। यही सब क्वेश्चन आपको आता है। टिंडल इफेक्ट किसको कहा जाता है बेटा? जॉन टिंडल आपको ब्रिटेन का रहने वाला था। बहुत सिंपल चीज़ बताया था, आप घर में भी देख सकते हैं, ये आसान सा चीज़ है। इसमें क्या होगा कि जब लाइट को आप पास करवाइएगा, बहुत अंधेरा है या कहीं आप टॉर्च को अगर जलाते हैं तो जलाने के बाद टॉर्च जब जलाइएगा तो उस टॉर्च में आपको दिन उन के अंधेरा में बहुत धूल मिट्टी कण हवा के उड़ते रहते हैं, तो वो आपको घूमता हुआ दिखाई देगा। तो वो धूल मिट्टी कण जो आपको घूमता हुआ दिखाई देगा, उस धूल मिट्टी कण से क्या होगा, ये प्रकाश का किरण जाके टकराएगा, टकराने के बाद वो डिस्पर्स कर जाता है, उसी को टिंडल प्रभाव कहा जाता है। जैसे यहाँ पर मैंने आपको दिखा दिया है, ध्यान से देख लीजिएगा कि ये आपका बेटा कैसा सॉल्यूशन है, तो ये आपको पानी लिया गया, तो पानी में सीधा चला गया, कहीं कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इसके बाद क्या कहता है, दूध लिए हैं, तो दूध में आपका कोलाइडल सॉल्यूशन है, तो इसमें आपको परछाई टाइप का नजर आ रहा होगा। और यहाँ पर क्या किए हैं, तो सस्पेंशन ले लिए हैं, तो सस्पेंशन यानी क्या, मान लीजिए बालू को मिला दीजिए, माटी को मिला दीजिए, तो झिलमिल झिलमिल आपको नजर आ रहा होगा। तो इसमें टिंडल टिंडल इफेक्ट इसमें देखा जा रहा है, इसमें भी देखा जा रहा है, और इसमें टिंडल प्रभाव आपको बिल्कुल नहीं देखा जा रहा। तो ये दोनों में टिंडल का प्रभाव दिखाई दे रहा है, यानी जब जला रहे हैं तो धूल मिट्टी कण नजर आना चाहिए। जैसे शरबत है तो शरबत मिला देगा तो चीनी हंड्रेड परसेंट पानी में मिल जाएगा, चीनी हंड्रेड परसेंट पानी में मिल जाएगा तो उससे लाइट को पास करवाइएगा तो उसके कण के साइज रहेंगे नहीं, पूरा वो मिल जाएगा, तो उसको रोकेगा कौन, कोई नहीं रोकेगा। लेकिन बालू मिला दीजिए पानी में तो बालू मिलेगा नहीं, तो प्रकाश को जब गुजारिएगा तो पानी से गुजरेगा, लेकिन जो बालू का कण जहाँ होगा वो बालू के कण से जाके प्रकाश टकरा जाएगा और स्केटर्ड हो जाएगा। तो जहाँ जाके टकराएगा तो वो आपको दिखाई देगा कि लाइट जो है आगे उसके बाधा में बालू का कण है, उसी को टिंडल प्रभाव कहा जाता है, नो डाउट। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, वो क्वेश्चन मैंने इसको भी लिख दिया है, टिंडल प्रभाव को ध्यान से देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या कहता है, जरा ध्यान से देख लीजिएगा। अब आपके पास क्वेश्चन है कि सल्फाइड ओर जो होता है उसको कन्वर्ट करते हैं ऑक्साइड ओर में। रिडक्शन से पहले जो सल्फाइड ओर होंगे, जैसे जिंक सल्फाइड है, उसको डायरेक्ट रिड्यूस नहीं करवाते हैं, सीधा उसको जिंक सल्फाइड को डायरेक्ट हम लोग रिड्यूस करवा कर जिंक, यानी डायरेक्ट इसको जिंक में नहीं चेंज किया जाता है, ऐसा नहीं होता है। होता कैसा है, तो पहले हम जिंक सल्फाइड को क्या करवाते हैं, रोस्टिंग से गुजारते हैं। यानी रोस्टिंग से गुजारेंगे तो रोस्टिंग में होगा क्या सब, वो कहानी मैं बता दूं। यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करवाते हैं, इसको गर्म करते हैं, इसके मेल्टिंग पॉइंट के नीचे गर्म करते हैं तो जिंक ऑक्साइड बना लेते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड बाहर निकाल देते हैं। और उसके बाद दूसरा स्टेप में जिंक ऑक्साइड को क्या करते हैं, कार्बन से रिडक्शन करवाते हैं तो जिंक और कार्बन मोनोऑक्साइड बनाते हैं। तो ऐसा क्यों किया जाता है, क्योंकि हमारे लिए सुविधाजनक ये प्रोसेस होता है, न कि ये प्रोसेस होता है। ये बहुत डिफिकल्ट है, काफ़ी टिपिकल है, बहुत मशक्क़त होगा, और ये हमारे लिए आसान प्रोसेस है, इसीलिए हम ऐसा करते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका भी आंसर मैंने लिख दिया है कि सांद्रित अयस्क मुख्यतः सल्फाइड होते हैं, इसका धातु से अवकरण प्रायः प्रत्यक्ष ढंग से नहीं हो पाता है, प्रत्यक्ष ढंग से नहीं हो पाता है, इसलिए सावधानी से, आसानी से, सुगमतापूर्वक हमारा काम हो जाए तो पहले इसे क्या करते हैं बेटा, तो पहले हम क्या करेंगे, यहाँ लिख दिए हैं कि पहले रोस्टिंग से गुजार देंगे यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर उसके बाद रोस्टिंग के बाद रिडक्शन करवा देंगे, ये आपको बन जाएगा, नो डाउट। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या कहा जाता है, अगला क्वेश्चन जो आपके पास है वो बेटा क्या दिया गया है, नाइलॉन सिक्स और टेन को कैसे तैयार किया जाता है, नाइलॉन छः और दस कैसे तैयार होगा, तो नाइलॉन सिक्स और टेन ये आपको दिए गए हैं, इसका रिएक्शन बेटा इसके साथ करवा दीजिएगा इन प्रेजेंस ऑफ ये, तो पॉलीमराइजेशन होके ये बन जाएगा, इधर से इसको करवाइएगा ये बन जाएगा। दो लाइन का आंसर था, ये सब तो आप लोग पढ़े होंगे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अब कहता है सिंथेटिक पॉलीमर्स का बहुत एग्जाम्पल देना है, ये सब लिख दीजिएगा, सिंथेटिक कौन सब होता है, पॉलीथीन, ये सब जो भी है वो सब लिख देंगे। प्रमाणित करें कि प्रथम कोटि अभिक्रिया का अर्ध आयु जीवन काल आरंभिक सांद्रण पर नहीं निर्भर करेगा, बिल्कुल नहीं निर्भर करेगा। टी वन बाई टू किसके बराबर होता है, zero point six nine three, zero point six nine three upon K के बराबर होता है। इसमें तो कुछ है ही नहीं है, तो बात खत्म, सारा कहानी क्या हो गया, खत्म हो गया। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है वो ध्यान से देख लीजिएगा। क्या कहता है, सी ए टू प्लस बेटा कलरलेस होता है, सी ए टू प्लस क्या होता है, कलरलेस होता है, सी ए टू प्लस नहीं। अगला क्वेश्चन सी डी टू प्लस था, सी ए तो सी डी टू प्लस आपको कलरलेस है, क्या है कलरलेस है वो भी समझ लीजिएगा बेटा। सी डी टू प्लस आपको कलरलेस क्यों होंगे, तो C D two plus colourless होगा, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिएगा तो आपको इसमें क्या है, फोर डी में दस गो इलेक्ट्रॉन है, फोर डी में दस गो इलेक्ट्रॉन, इसका मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो हो जाएगा, बोर मैग्नेट्रॉन का मान जीरो हो जाएगा, डाई मैग्नेटिक हो जाएगा, क्या हो जाएगा, डाई मैग्नेटिक हो जाएगा, क्या हो जाएगा, डाई मैग्नेटिक हो जाएगा, और उसके बाद ये आपके रंगहीन हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, रंगहीन हो जाएंगे। इतना कहानी आपको देखने को मिल रहा होगा, ये सारे कहानी आपको इस पर लागू होता है, नो डाउट। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, इसीलिए आपको कलरलेस था। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या कहता है, जरा गौर से देखिएगा क्वेश्चन को, क्वेश्चन गौर से देखिएगा, समझ में आएगा, नो डाउट कि नहीं समझ में आएगा। क्या कहता है, सेमीकंडक्टर की विद्युत चालकता ताप बढ़ाने पर क्यों बढ़ जाता है, बढ़ेगा, क्यों नहीं बढ़ेगा, ये बेटा एनर्जी दिया गया है, ये आपके एनर्जी है जो नीचे से ऊपर तक बढ़ने का काम करता है, ये आपके बैंड गैप है, तो ये आपका इंसुलेटर है, कुचालक है, ये क्या है, कुचालक है। तो कुचालक में क्या होगा कि ये जो बैंड गैप दिया गया है या फॉरबिडन गैप है, ये फॉरबिडन गैप इतना बड़ा होता है कि कितनों एनर्जी दे दीजिएगा ये इलेक्ट्रॉन चाह कर भी नीचे से ऊपर नहीं जा पाएगा। ये इलेक्ट्रॉन को कितनों एनर्जी दे दीजिएगा तो ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन जो आपको दिखाई दे रहे हैं वो नीचे से ऊपर नहीं जा पाएंगे, ये संभव ही नहीं है, तो इसमें कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन जो आपके सेमीकंडक्टर है, ये आपका सेमीकंडक्टर है, अर्धचालक है, ये आपका क्या है, सेमीकंडक्टर है। तो इस सेमीकंडक्टर में क्या होगा मेरे भाई, जैसे ही इलेक्ट्रॉन को आप दीजिएगा तो ये सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ से ऊपर चले जाएंगे जंप करेंगे, यहाँ पॉजिटिव चार्ज को छोड़ेंगे, या आपका तेजी से इलेक्ट्रॉन जंप करने लगेगा तो इसका कंडक्टिविटी बढ़ जाएगा, इंसुलेटर में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो आप क्या करेंगे कि जैसे ही टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो टेम्परेचर बढ़ाने के बाद जो सेमीकंडक्टर में वैलेंस बैंड में, किसमें, जो वैलेंस बैंड में इलेक्ट्रॉन पाए गए हैं और वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच जो फॉरबिडन गैप होता है या वैलेंस गैप होता है, उस गैप को पार करवाना है। किसको, इलेक्ट्रॉन को पार करवाना है। तो आप जैसे ही टेम्परेचर को दीजिएगा तो वैलेंस बैंड में जितने भी इलेक्ट्रॉन पाए गए हैं उन सभी इलेक्ट्रॉन का बेटा गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगा। और जब उसका गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगा तो सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ से तेजी से ट्रांसफर होकर कंडक्शन बैंड में चलने जाने लगेंगे और जैसे ही वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में तेजी से इलेक्ट्रॉन जाने लगेगा वैसे ही उसका चालकता क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या कहता है, अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास दिया हुआ है, क्या कहता है, ताप बढ़ाने पर क्या होते हैं, वो तो बता दिया मैंने। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, क्वेश्चन बेटा दिया गया है आपके पास, गौर से देखिएगा क्या कहता है, H three P O two is a reducing agent और ये आपका ऑक्सीडाइजिंग है। कुछ नहीं करना है बेटा, फास्फोरस का मैंने बताया था कि किसी भी एलिमेंट का ऑक्सीडेशन स्टेट आपका अगर अधिकतम आ जाता है, मैक्सिमम आ जाता है, it means वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। अगर किसी भी इलेक्ट्रॉन का, किसी भी एलिमेंट का ऑक्सीडेशन स्टेट आपका मिनिमम आ जाता है, न्यूनतम आ जाता है, it means कि वो आपका रेड्यूसिंग एजेंट होगा। ये आपका एक ऑक्सीडाइजिंग, दूसरा रेड्यूसिंग। अगर किसी भी एलिमेंट का, किसी भी तत्व का ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो है वो आपके बिटवीन मैक्सिमम और मिनिमम, अधिक और न्यूनतम के बीच आ जाता है, अधिक और न्यूनतम के बीच आ जाता है तो वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी हो सकता है और आपको रेड्यूसिंग एजेंट भी हो सकता है। तो आपको वही चीज़ यहाँ दिखाना होगा कि ये रेड्यूसिंग एजेंट है, ये रेड्यूसिंग एजेंट नहीं है। तो इस पर फास्फोरस का यहाँ पर निकालिएगा तो इसका बेटा क्या आ जाएगा, H three P, H three P O three minus six, H three था ना, एच थ्री था, तो इसका आपका फास्फोरस का यहाँ पर क्या आएगा तो प्लस थ्री आ जाएगा, प्लस थ्री आ गया, it means क्या रेड्यूसिंग एजेंट न्यूनतम, ठीक है। और यहाँ पर आप फास्फोरस का दीजिएगा ऑक्सीडेशन स्टेट तो माइनस एट, माइनस एट में तो ये प्लस फाइव मैक्सिमम आ गया, ये आपके क्या आ गया तो मैक्सिमम आ गया, तो ये बेटा क्या हो जाएगा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया, यानी ऑक्सीकृत तत्व हो गया, ये अपकर्णी तत्व हो गया। तो दोनों में मैंने क्या किया, जो सेंट्रल एलिमेंट था, जो सेंट्रल तत्व था वो आपको समान थे और दोनों सेंट्रल तत्व का ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लिए, जिसका ऑक्सीडेशन स्टेट मैक्सिमम आया वो आपको ऑक्सीडाइजिंग हो गया, जिसका न्यूनतम आया वो आपके रिड्यूसिंग हो गया। बीच वाला आएगा तो ऑक्सीडाइजिंग भी होगा और रिड्यूसिंग भी होगा। चूंकि ग्रुप पी जो है फास्फोरस आपका फाइव ए ग्रुप का एलिमेंट है, तो किसी भी तत्व का अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था जो आता है या ऑक्सीकरण नंबर जो आता है वो ग्रुप नंबर के बराबर आता है, तो पाँच आ गया। और न्यूनतम जो आता है वो पाँच माइनस क्या जो आपका दिया गया है, तो आठ में से पाँच माइनस एट को घटाएंगे तो पाँच में से आठ को घटाइएगा माइनस थ्री आएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको दिखा दिया कि क्या सब कहानी होगा।
अगला क्वेश्चन मैंने यहाँ पर वही लिखा है जो आपको बताया गया है। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या दिया गया है, मैंने आपको ये समझा दिया है कि शॉटकी डिफेक्ट क्या होता है। तो फ्रैंकल डिफेक्ट तो अभी पढ़ाए हैं, पहला क्वेश्चन मेरा फ्रैंकल डिफेक्ट ही था। शॉटकी डिफेक्ट में बेटा वही घटना होता है, जैसे मैं शॉटकी डिफेक्ट का एक एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे NaCl हो गया, सोडियम क्लोराइड हो गया, तो सोडियम क्लोराइड फ्रैंकल आपको पहले क्वेश्चन में दिखा दिए, इसका भी बेटा एक डायग्राम बनाओ, Na plus C L minus, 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 C L minus, Na plus C L minus, C L minus, Na plus C L minus, Na plus C L minus, Na plus C L minus, या बना दीजिए। इसमें क्या कहानी होगा, कुछ नहीं होगा मेरे भाई। यहाँ पर क्या होगा कि आपको जो कैटायंस हो गया, एनायंस, वो क्रिस्टल से गायब हो जाएगा। क्रिस्टल से क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा। जैसे ही आपको ये ऐसे दोष होते हैं कि इसमें आपका क्या होता है कि धनायन और ऋणायन जो होता है वो संपूर्ण क्रिस्टल से क्या हो जाता है, गायब हो जाता है। लेकिन इसकी स्टेबिलिटी मेंटेन रहे, यानी ये आपका इलेक्ट्रोनिगेटिव पॉजिटिव ना हो, तो बगल से कोई जो मेटल होते हैं वो वेरिएबल वैलेंसी का होता है, ठीक है। ये यहाँ से क्या करता है, तो एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा यहाँ से, आ इस पर टू प्लस हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आपके आ जाएंगे, ठीक है। और ऐसे दोष को क्या कहा जाता है, तो ऐसा दोष जब क्रिस्टल से आयन ही गायब हो जाते हैं वैसे दोष को शॉटकी दोष कहा जाता है। ये नॉन स्टोइकियोमेट्री डिफेक्ट होता है। और आपके इसमें जो होते हैं इसकी घनत्व कम जाती है, अस्थायित्व भी कम जाता है। तो ये किसका कहानी था, तो शॉटकी का था। वैसे मैंने आपको इसके विषय में, दोनों के विषय में बहुत कुछ लिख दिया है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। पहला दिया हुआ है कि लैटिस से कैटायन या एनायंस आपके लुप्त हो जाते हैं, इसमें गायब हो जाता है। इसमें क्या होता है कि एनायंस जो होते हैं वो अपने स्थान को छोड़कर इंटरस्टिशियल साइट्स में चले जाते हैं। यह धनायन को कम कर देता है, यानी घनत्व को घटा देता है। इसके घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं होता। एक एग्जाम्पल NaCl है, इसका एग्जाम्पल AgBr है, ठीक है। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख दिए हैं, आप दोनों जगह से प्राप्त कर सकते हैं, नो डाउट। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या है, जरा ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन बेटा क्या दिया गया है, क्वेश्चन कहता है कि why is boiling point of NH3 greater than PH3। बेटा बहुत आसान है, इसमें हाइड्रोजन बंधन पाया जाता है, हाइड्रोजन बंधन पाया जाता है। मैंने बताया था कि हाइड्रोजन अगर डायरेक्ट फोन से रिलेटेड हो, यानी हाइड्रोजन का हाइड्रोजन यानी आपको HF है, HF hydrogen bond, ये सारे बॉन्ड आपके H bond हो जाएंगे। कौन सा बॉन्ड हो जाएंगे, H। कहा है कि फ्लोरीन बहुत इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बीच बॉन्ड HF bond हो गया, हाइड्रोजन नाइट्रोजन के बीच बॉन्ड HF, ये सारे के सारे बॉन्ड जो आपको बीच में दिखाई दे रहा है, ये सब बॉन्ड बेटा कौन सा बॉन्ड है, तो हाइड्रोजन बॉन्ड है। तो हाइड्रोजन बॉन्ड NH3 में कौन सा बॉन्ड होगा, हाइड्रोजन बंधन होगा, जबकि PH3 में हाइड्रोजन बंधन नहीं होगा। क्या होगा इसमें बेटा, आपको हाइड्रोजन बंधन नहीं होंगे। तो जहां हाइड्रोजन बंधन होगा, जहां हाइड्रोजन बंधन होगा, it means आपको यहाँ पर क्या है, तो हाइड्रोजन बंधन नहीं है, हाइड्रोजन बंधन नहीं है, तो हाइड्रोजन बंधन आपका नहीं है। क्या है? नहीं है। तो जहां हाइड्रोजन बंधन होगा, चूंकि वो मजबूत बॉन्ड होता है, तो जहां हाइड्रोजन बंधन होगा उसको तोड़ने के लिए बहुत हीट देना पड़ेगा, बहुत टेम्परेचर देना होगा, तब जाके वो हाइड्रोजन बॉन्ड टूटेगा। और जहां हाइड्रोजन बंधन नहीं होगा उसको कम टेम्परेचर दीजिएगा तभी टूट जाएगा। तो एन एच थ्री में हाइड्रोजन बंधन था, इसीलिए इसको ज़्यादा टेम्परेचर देने के बाद ये उबला, यानी ज़्यादा टेम्परेचर पर उबल रहा है, इसका मतलब बॉइलिंग पॉइंट इसका ज़्यादा है और इसका कम है। बस यही चीज़ लिखिएगा जो मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल दिमाग में जाना चाहिए। मैंने यहाँ पर भी लिख दिया है, बहुत सिंपल शब्दों में बेटा देखिएगा, दो ढाई सौ क्वेश्चन लाया हूँ, इससे बाहर एक भी नहीं आएगा। एन एच थ्री के अणु एक दूसरे से अंतराआण्विक हाइड्रोजन आबंध से जुड़े होते हैं, जबकि पी एच थ्री में ये नहीं पाया जाता है, इसीलिए क्वथनांक एन एच थ्री का ज़्यादा होता है, पी एच थ्री का कम होता है। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या कहता है मेरे भाई, ध्यान से देख लीजिएगा। ये ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है वो आपको समझना है। तो बेटा फटाफट क्या कीजिए, डायग्राम बनाइए जैसा मैं बना रहा हूँ, आप भी बना लीजिएगा। बीच में बेटा सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन डाल दो, S P M semi permeable membrane, अर्ध पारगम्य झिल्ली को डाल देना है जैसा कि मैं डाल रहा हूँ। ये सॉल्यूशन वन डाल दीजिए, ये सॉल्यूशन टू डाल दीजिए, सीधी सी बात है। मान लीजिए डाल देते हैं या एगो सॉल्वेंट ले लेते हैं, एगो सॉल्यूशन ले लेते हैं। अब क्या होगा कि ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जो होगा, एक ऐसा मेम्ब्रेन होता है मेरे भाई जिससे केवल विलायक का कण ही आर पार जाता है। जैसे चाय पत्ती का छन्ना होता है तो उससे चाय बाहर निकलता है, चाय पत्ती बाहर नहीं निकलता है। तो यहाँ पर भी चाय पत्ती विलय है और चाय जो है वो विलायक है। तो यहाँ से इसके विलायक के कण क्या होंगे, इधर से इधर आते रहेंगे, और इसके विलायक के कण जो होंगे वो आपको इधर से इधर आते रहेंगे। अब मैं क्या कर रहा हूँ जरा ध्यान से सुनिएगा। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, तो इसको बेटा सॉल्वेंट ले रहा हूँ, केवल सॉल्वेंट। ये आपका विलायक है और ये आपके सॉल्यूशन है, ये आपके सॉल्यूशन है। तो आपको पता होना चाहिए कि विलायक तेजी से इधर जाएगा, ये विलायक क्या होगा, खाली विलायक है तो खाली चाय है, चाय पत्ती है ये नहीं है, तो ये चाय इधर से बहुत तेजी से मूव करेगा और इधर चाय में चाय पत्ती भी है, तो चाय पत्ती खुदो नहीं जाएगा, चाय पत्ती का कौन जहाँ जहाँ फंस जाएगा छन्ना में, तो झाड़ते हैं ना बार बार छन्ना को, या बाहर पलट देते हैं फिर उससे निकालते हैं। तो इधर से आपका इसका प्रवाह तेजी से होगा, या आपको तेजी से होगा इधर से, और इधर आपको धीमा होगा, यानी इधर से इधर जो आएगा विलय का विलायक का कण वो धीरे धीरे आएगा, लेकिन इधर तेजी से जाएगा। तो ये जो आपका इधर तेजी से जा रहा है, किधर से, इधर से जो तेजी से जा रहा है, तो जैसे ही ये तेजी से जाएगा तो ये तेजी से इधर से न जाए, उसके लिए हम क्या करते हैं कि इधर से एक प्रेशर लगा देते हैं। इधर से क्या करते हैं, एक प्रेशर लगाते हैं, किस पर, यानी सॉल्यूशन के साइड से, यानी विलयन के साइड से विलायक की ओर एक दाब लगा दिया जाता है, ताकि जितना तेजी से इसका फ्लो हो रहा है वो फ्लो आपका रुक जाए, वो फ्लो रुक जाए। यानी तब तक प्रेशर लगाते रहेंगे तब तक कि इसका फ्लो जो है वो इधर से इधर जाना रुक नहीं जाता है। तो जिस प्रेशर पर जाके इसका फ्लो विलायक से विलयन की ओर रुक जाएगा, उसी प्रेशर को क्या कहा जाएगा, परासरण दाब कहा जाएगा। उसी को क्या कहा जाएगा, तो इधर से जो प्रेशर आपको लगाया गया यही परासरण दाब कहलाएगा। परासरण दाब को बेटा कैपिटल पाई से डिनोट करते हैं और पाई बराबर एम आर लिखे या सी आर टी लिखे, पाई बराबर सी आर टी आपका ये फॉर्मूला होता है, ये भी आपको दिमाग में रखना होगा। ये सिंपल फार्मूला जो आइडियल गैस का था पीवी बराबर एन आर टी, वही फार्मूला से रिलेटेड है, दोनों में कोई अंतर आपको नहीं है। अभी उतना जानना नहीं है, लेकिन मैं ऑस्मोटिक प्रेशर को समझा देता हूँ। यहाँ पाई बराबर क्या हो जाएगा, एन आर टी हो जाएगा या सी आर टी हो गया तो सी आर टी लिख दीजिए। यहाँ पर आपकी ये गैस कांस्टेंट, ये टेम्परेचर हो गया, ये सी हो गया, ठीक है। तो ये सिंपल फॉर्म में हो गया। और जब 100% डिसोसिएशन नहीं होगा तो पाई बराबर सी आर टी गुने आई लिखेंगे, बात खत्म। यही आपका कहानी होता है, ये आपका क्या होता है, कहानी होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या दिया गया है, परासरण दाब का मैंने समझा दिया, सारा कहानी वही चीज़ है जो लिखे हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या दिया गया है मेरे भाई, क्वथनांक में उन्नयन से आप क्या समझते हैं, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट से आप क्या समझते हैं, वो आपसे पूछा गया है। तो बॉइलिंग पॉइंट बेटा किसी का बढ़ जाएगा, किसी का बॉइलिंग पॉइंट कब बढ़ेगा आपको मैं समझाता हूँ, ध्यान से सुनिए। जैसे इसमें भी सब में वही कहानी है, कोई सॉल्यूशन ले लेते हैं बेटा, पानी को ले लो तो पानी को उबालेगा तो कितना पर उबलेगा, जैसे मैं ले लेता हूँ, ध्यान से देखिएगा। ये बेटा वाटर है, मैं कोई सॉल्यूशन, वाटर में कुछ ना कुछ तो पाया जाता है, ये आपको सिंपल वाटर है, सिंपल वाटर आपका एच टू ओ दिया गया है, तो एच टू ओ का बॉइलिंग पॉइंट बेटा 100 डिग्री सेल्सियस है, कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस। अब पानी में क्या करो, चीनी मिला दो, पानी में क्या करो, चीनी, जो चीनी कैसा है, अवाष्पशील पदार्थ है, अब अवाष्पशील है, नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस है। अब चीनी को मिला दिए, रेड कलर से मिलाता हूँ, अब ये बेटा चीनी से मिला दिए, चीनी को मिला दिए, अब ये 100 था, अब ये 100 नहीं रह जाएगा, इसका बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस से क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि चीनी जल्दी उबलेगा नहीं। चीनी और पानी को मिलाकर उबालिएगा तो पानी सब उड़ जाएगा, चीनी बाद में बचेगा। का है, का है कि बॉइलिंग पॉइंट पानी का कम होता है, पानी का 100 डिग्री सेल्सियस है तो अब इसका बॉइलिंग पॉइंट इलेवेट कर गया। इलेवेट मतलब क्या, बढ़ना, इलेवेट मतलब क्या, उन्नयन होना यानी बढ़ना। तो समझ में आ गया होगा कि पानी था तो पानी का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस था, चीनी को मिला दिए तो बॉइलिंग पॉइंट उसका बढ़ गया। It means क्या, इसके कहने का मतलब अर्थ ये है कि अगर किसी भी विलयन के अंदर अगर अवाष्पशील विलय पदार्थ को मिला देते हैं तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो आपका बढ़ जाता है, उसी को क्या कहा जाता है, क्वथनांक में उन्नयन कहा जाता है। अब कैसे कैसे क्या होगा वो कहानी फॉर्मूला से समझते हैं। फॉर्मूला क्या कहता है बेटा, डेल टी बी जो होगा वो आपके के बी और गुने एम और गुने आई के बराबर होगा, 100% नहीं होगा तब। ये आपके क्या होते हैं, तो ये आपके इब्लोस्कोपिक कांस्टेंट हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, इब्लोस्कोपिक कांस्टेंट आपको हो जाएगा, इब्लोस्कोपिक कांस्टेंट आपके ये हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद एम आपका ये मोललता हो जाता है, ये क्या हो जाता है, मोललता हो जाता है, ये आपके वन टॉप गुणज हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, वन टॉप गुणज हो जाएंगे। इससे ज़्यादा आपको नहीं लिखना है, जो आपको मैंने कहा है सारा कहानी मैंने इंग्लिश और हिंदी दोनों में लिख के ला दिया है, बिल्कुल आप यहाँ से समझ सकते हैं, नो डाउट की नहीं समझ सकते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है वो मैं आपको समझाने जा रहा हूं। बेटा क्या कहता है कि मेन इंग्रेडिएंट डिटॉल का क्या है, डिटॉल क्या चीज़ से बना हुआ है, तो दो चीज़ इसमें पाया जाता है, एक तारपिनॉल हो गया, एक तारपिनॉल, एक आपका क्लोरो एक्जिनॉल, एक अल्फा तारपिनॉल, ये दो चीज़ से बना हुआ आपका क्या होता है, तो सिंपल डिटॉल होता है, जो डिटॉल ऑइंटमेंट या ये सब में आप डिसइंफेक्टेंट्स के रूप में इस्तेमाल करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है वो जरा ध्यान से देख लीजिएगा मेरे भाई। आपके पास क्या दिया गया क्वेश्चन, क्रिस्टलाइन सॉलिड किसको कहा जाता है, और एक एग्जांपल बताएं। तो क्रिस्टलाइन जैसे तुम्हारा घर बना हुआ है, तो घर बनता है तो बेटा ईंटा का अरेंजमेंट एक डेफिनेट तरीका से होता है। ऐसा नहीं कि ईंटा का अरेंजमेंट कहने का मतलब अगर मान लीजिए कि मैं घर बना रहा हूँ तो ये बेटा आपके सामने ईंटा है, ध्यान से देखिएगा मैंने कैसे लगाया है ईंटा को, ये ऐसे लगा दिया, फिर आपको मैंने ऐसे लगा दिया, आपको ऐसे लगा दिया, फिर आपको मैंने ऐसे लगा दिया, फिर आप देखिएगा तो यहाँ पर आपको ऐसे नजर आएगा, ठीक है। तो ये अरेंजमेंट अगर लंबा समय तक, लंबा दूरी तक बिल्कुल सेम रहे, यानी ये लंबा दूरी तक, यानी एक ही प्रकार का अरेंजमेंट जो है वो लंबा दूरी तक सेम आ जाए। जैसे बॉयज गर्ल्स को बैठाना शुरू किए, एक बॉयज एक गर्ल्स एक बॉयज एक बॉयज एक गर्ल्स एक बॉयज, पूरे स्कूले में अगर सजा दिए वैसे ही, तो उसका अरेंजमेंट आपका क्रिस्टलाइन नेचर का हो जाएगा। क्रिस्टलाइन नेचर का जो होते हैं वो आपके ट्रू सॉलिड होते हैं, ठीक है, वो वास्तविक ठोस होता है। ठोस के जितने भी वास्तविक गुण होते हैं उसमें पाया जाता है, वो हार्ड होगा, वो आपके रिजिड होंगे, नहीं, ये सब गुण आपको क्रिस्टलाइन में पाए जाएंगे। तो यही सिंपल कहानी है, मैंने बहुत कुछ आपके आपको यहाँ पर लिख के ला दिया है और सारे चीज़ आप समझ सकते हैं कि क्रिस्टलीय और रवादार ठोस पदार्थ क्या होता है। तो क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ निम्नलिखित विशेषता पाई जाती है। ठोस का कण एक दूसरे के सापेक्ष निश्चित दिग्विन्यास पर होते हैं लगातार, इसका एक निश्चित आयतन होता है, निश्चित ताप दाब ये सब होते हैं, ताप दाब का प्रभाव इस पर बहुत कम पड़ता है। ठोस पदार्थ निश्चित द्रव्यमांक होते हैं, मेल्टिंग पॉइंट फिक्स होगा। ठोस पदार्थ जो होंगे उसके परमाणु, आयंस या अणु पूर्णतः नियमित रूप से एक लंबा दूरी तक विक्षेपित रहता है। अब क्या कहता है कि प्रत्येक क्रिस्टल सुनिश्चित सतहों से घिरा होता है, सतह का तल प्लेन्स कहलाते हैं। ये सारे कहानी एनिसोट्रॉपिक आइसोट्रॉपिक, ये सारा कहानी आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं, इंग्लिश में भी लिख के ला दिया हूँ, हिंदी में भी ला दिया हूँ और सारे चीज़ पढ़ाए हुए हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या कहता है कि प्राइमरी सेल क्या होता है। आपसे क्या पूछा गया है मेरे भाई, प्राइमरी सेल क्या होता है। प्राइमरी सेल यानी प्राथमिक सेल क्या होता है। तो प्राथमिक सेल आपका सिंपल ड्राई सेल होता है जो आप यूज करते हैं, टॉर्च उर्च ये सब में आता है। ये ऐसा सेल होता है बेटा, लिखो फेंको पेन, लिखो फेंको सेल होता है। लिखो फेंको यानी लिखो फेंको कलम आता है ना, तो इसको बोलो कि लिखो फेंको ही होता है। ये क्या होता है, लिखो फेंको ही होता है। लिखो फेंको कहने का मतलब ये है कि एक बार आप इसको लाइए और लाने के बाद यूज कीजिए, यूज होने के बाद जितना केमिकल सब्सटेंस की इसकी इंटेंसिटी है वो धीरे धीरे यूज हो जाएगा, उसके बाद सीधा फेंक दीजिए, सीधा फेंक दीजिए इसी को। ये रिचार्जेबल नहीं होता है, दोबारा रिचार्ज नहीं कर सकते, रीयूजेबल नहीं होता है, दोबारा इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं। लाइए, एक बार यूज कीजिए, पूरा खत्म हो गया, बैटरी शॉर्ट कर गया, घुल गल गया, उसको फेंक दीजिए, वही आपका प्राइमरी सेल होता है। मैंने आपको यहाँ पर लिख के भी ला दिया है, ध्यान से आप देख लीजिएगा।
क्या होता है? प्राथमिक सेल क्या कहता है कि प्राथमिक सेल में पदार्थ की रासायनिक क्रियाशीलता के बल पर विद्युत ऊर्जा, रासायनिक क्रियाशीलता के बल पर विद्युत ऊर्जा प्राप्त होता है। तो उसमें जितना रासायनिक पदार्थ डाला गया है वो रासायनिक पदार्थ जब तक काम करेगा काम करेगा तब तक वो काम करेगा, और जैसे जैसे रासायनिक पदार्थ की क्षमता घटते जाएगी घटते जाएगी घटते जाएगी, एक समय उसके अंदर जितना रसायन होगा उसका क्षमता कहानी खत्म हो जाएगा, सेल डिस्ट्रॉय हो जाएगा, फेंक दीजिएगा उसको, उसी को कहा जाता है पुनर्जीवित, इसको नहीं किया जा सकता। अब आपके पास क्या कहता है अमीनो एसिड बेटा क्या होता है वो आपसे पूछा गया है। अमीनो एसिड क्या होते हैं, तो बहुत सिंपल सा चीज़ है। अमीनो एसिड क्या होता है, तो अमीनो एसिड जो आपका होता है बेटा अमीनो एसिड वो क्या होता है, इसमें दो फंक्शनल ग्रुप पाए जाते हैं, इसमें दो फंक्शनल ग्रुप पाए जाते हैं, एक एन एच टू पाया जाता है, एक आपका सी डबल ओ एच पाया जाता है, यानी दो फंक्शनल ग्रुप आपको इसमें पाए जाते हैं, एन एच टू और C double O H. N H two C double O H दोनों मिलकर आपको अमीनो एसिड का निर्माण करता है, और इसके बीच में बेटा पेप्टाइड लिंकेज होता है। कौन सा लिंकेज होता है? पेप्टाइड लिंकेज होता है। अमीनो एसिड कई एक तरह के होते हैं, जैसे मैंने आपको समझाने की कोशिश किया है। सी डबल ओ एच डाल दीजिए, ऐसे करके हम दो चार एग्जाम्पल आपके पास दिखाते हैं, ध्यान से देख लीजिएगा। ये आपको क्वेश्चन अगर आएगा तो आप आसानी से बना सकते हैं, नो डाउट। जितने क्वेश्चन मैं बेटा आपको बता रहा हूँ याद रखिएगा, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं होगा, नंबर वन पॉइंट। और दूसरा चीज़ ये भी याद रखेंगे कि जिस तरीका से मैं आपको समझा रहा हूँ एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं छूटेगा, लेकिन तब जब हमारी बातों को सुनेंगे तब। ये बेटा अल्फा है, जब अल्फा पोजीशन पर एन एच टू लगा हो तो इसको हम लोग अल्फा अमीनो एसिड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अल्फा अमीनो एसिड बोलते हैं। ये अल्फा के बाद ये पोजीशन बेटा बीटा है, अगर बीटा पर एन एच टू लगा हो तो इसको क्या कहा जाता है? बीटा अमीनो एसिड कहा जाता है, बीटा अमीनो एसिड। ये अल्फा है, ये बीटा है, ये गा, ये बीटा है और ये गामा है। अगर गामा पोजीशन पर एन एच टू लगा हो तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? गामा अमीनो एसिड बोलेंगे। क्या बोलेंगे? गामा अमीनो एसिड के नाम से हम लोग जानते हैं। वैसे ही यहाँ पर बेटा अल्फा है, यहाँ पर बीटा है, यहाँ पर गामा है, ये लेमडा है। तो लेमडा पर अगर एन एच टू लगा हो तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? लेमडा अमीनो एसिड बोलते हैं, लेमडा अमीनो एसिड बोलते हैं। तो समझ में आ गया होगा कि अमीनो एसिड किसको कहा जाता है। तो अमीनो एसिड जो होता है वो अमीनो एसिड बेटा ऐसे एसिड होते हैं जिसमें दो क्रियात्मक समूह पाया जाता है, एक एन एच टू पाया जाता है, एक आपके सी डबल ओ होते हैं। यह आपका उदासीन प्रवृत्ति का होता है, सी डबल ओ माइनस को देगा और एन एच टू जो होता है वो बेसिक नेचर का होता है, प्लस को देगा। ठीक है, ये दोनों मिलेंगे तो ज्विटर आयन का भी फॉर्मेशन करेगा, यही ज्विटर आयन का भी यही फॉर्मेशन करेगा। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि ये कितने प्रकार के, तो अल्फा बीटा गामा लेमडा ये चार प्रकार के ऐसे होते हैं। तो ये समझ में आ गया होगा, मैंने सारा चीज़ यहाँ पर एक्सप्लेन करके रख दिया है, आपको कहीं कुछ दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब आपके पास अगला क्वेश्चन है बेटा, क्या कहता है कि कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को जिंक के वैसल में डाल सकते हैं, तो बना दीजिए। ये आपका जिंक का वैसल है, जिंक क्या है? जिंक का बर्तन है। जिंक का क्या दिया गया है? बर्तन दिया गया है। अब इसमें आपको कहता है कि कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को डाल दीजिए। किसको डाल दीजिए? कॉपर सल्फेट को डाल दीजिए। आप देखिएगा हम क्या करने जा रहे हैं। यहाँ पर सी यू एस ओ फोर को डाल दिए। किसको डाल दिए? दूसरा कलम से दिखाते हैं, समझ में आएगा।
सी यू एस ओ फोर को डाल दिए, C U S O four डाल दिए। ई क्या करेगा, C U S O four ये जिंक के साथ रिएक्शन करके बना लेगा। जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है, Z N S O four बना लेगा और कॉपर यहाँ से बाहर निकल जाएगा, यानी बर्तन टूट जाएगा। बर्तन क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। ये बर्तने के साथ अभिक्रिया कर लेगा, बर्तन के साथ क्या करेगा, अभिक्रिया कर लेगा। कॉपर सल्फेट जो है वो आपका जिंक के बर्तन है, तो ये मेटल के साथ रिएक्शन कर लेगा, क्योंकि जिंक ज़्यादा रिएक्टिव होता है, ज़्यादा क्रियाशील होता है, कॉपर कम क्रियाशील होता है। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जो होते हैं, जो रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया का आपका श्रृंखला जो है उसमें जिंक बहुत ऊपर होता है और कॉपर हाइड्रोजन के भी नीचे होता है। तो कॉपर कम क्रियाशील है, जिंक ज़्यादा क्रियाशील है, धातु विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। और यहाँ से कॉपर सल्फेट जो आपका दिया गया है इसको क्या करेगा, जिंक विस्थापित कर देगा मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन से, और बना क्या लेगा, जिंक सल्फेट बना लेगा और कॉपर को यहाँ से बाहर भगा देगा। कॉपर को क्या करेगा, बाहर भगा देगा। तो इसको स्टोर किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, वो क्वेश्चन मैं आपको बता दूं, ये भी आपका कहानी समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या दिया गया है वो क्वेश्चन जरा ध्यान से देखिएगा। अगला क्वेश्चन है उदासीन जोड़ी प्रभाव क्या होता है, तो न्यूट्रल पेयर इफेक्ट क्या होते हैं, तो न्यूट्रल पेयर इफेक्ट बेटा लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। तो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक ऐसे इलेक्ट्रॉन के पेयर है जो रासायनिक अभिक्रिया के यानी रासायनिक बंधन में में रासायनिक बंधन निर्माण में भाग नहीं लेता है, रासायनिक बंधन निर्माण में भाग नहीं लेता है, उसी को लोन पेयर इफेक्ट कहते हैं। क्या कहता है, B C L three behaves like a Lewis acid. का है बेटा, B S B C L three जो होता है लिवाइस एसिड की तरह काम करता है। क्यों? क्योंकि बी सी एल थ्री के पास बेटा क्या होता है, तो लोन इलेक्ट्रॉन पेयर लेने की क्षमता होता है, इलेक्ट्रॉन पेयर लेने की क्षमता होता है। तो जो इलेक्ट्रॉन पेयर लेने का काम करेगा वो लेवाइस एसिड कहलाएगा, जो इलेक्ट्रॉन पेयर देने का काम करेगा वो लेवाइस बेस कहलाएगा। तो यहाँ पर बी सी एल थ्री में बोरॉन जो है उसके पास इलेक्ट्रॉन लेने की क्षमता है, इलेक्ट्रॉन पेयर ले सकता है, इसीलिए आपको क्या कहलाएगा, Lewis acid B C L three कहलाएगा, ठीक है। और inert pair neutral pair effect क्या होता है, तो न्यूट्रल पेयर इफेक्ट जो होंगे वो ऐसे लोन पेयर होंगे जो रासायनिक बंधन निर्माण में भाग नहीं लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने इसको भी समझा दिया है, ध्यान से देख लीजिएगा। Two electron present in the outermost suborbit non metal no participate chemical reaction, ठीक है, रासायनिक बंधन में भाग नहीं लेगा सो। और due to B atom being electron deficient, यह इलेक्ट्रॉन का कमी है तो यहाँ से ये क्या करेगा, तो इलेक्ट्रॉन जोड़ा लेगा, तो इलेक्ट्रॉन जब लेगा तो उसको लेवाइस एसिड कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके पास क्या कह रहा है, नए जो भी बच्चे आए बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जरूर कीजिएगा, अभी बहुत सारे चीज़ आपको देने बचे हुए हैं वो आपको मिलेगा। क्या कहता है, डायलिसिस is to long. क्या कहता है, आपको बेटा पता होगा कि जब आदमी को शुगर हो जाता है, शुगर का पेशेंट आदमी हो जाता है, रक्त में आपको ग्लूकोज की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो एक तरफ से खून को निकाला जाता है, दूसरे तरफ से खून को चढ़ाया जाता है, उसी प्रोसेस को डायलिसिस कहा जाता है। उसी को क्या कहा जाता है, डायलिसिस कहा जाता है। ये क्रिया आप अगर लंबे समय से करवाते आ रहे हैं और लंबा समय तक करवाइएगा तो आपका परिणाम ये हो जाएगा मेरे भाई कि आपको ब्लड कोगुलेट करने की संभावना बढ़ जाएगी, आपका वेन में ब्लड जमने की संभावना बढ़ जाती है। वही पूछा गया है कि डायलिसिस अगर लंबे समय तक करवाते हैं तो क्या होगा, तो कोगुलेशन की क्रिया हो जाएगी। क्या हो गया? कोगुलेशन की क्रिया हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, जरा ध्यान से देखिएगा। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या है वो ध्यान से देखिएगा। क्या कहता है, write the chemical reaction taking place in the Serpeck's process of purification of bauxite. तो बॉक्साइट्स के प्यूरिफिकेशन में तो बहुत सिंपल प्रोसेस है, मैंने एक दो लाइन में आपको लिख दिया है। क्या होता है, कुछ नहीं, ए एल टू ओ थ्री आपके बॉक्साइड ओर है। ये कैसे ओर है मेरे भाई, तो ये आपके बॉक्साइड ओर है। बॉक्साइड ओर को क्या करवाना है, तो बॉक्साइड एस को कार्बन के साथ नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन करवा दिए, किसके, 1800 डिग्री सेल्सियस पर, तो एल्युमिनियम नाइट्राइट बन गया, कार्बन मोनोऑक्साइड और वाटर बाहर निकल गए। अब ये सिलिकॉन ऑक्साइड और कार्बन दिया हुआ है, इन दोनों को आपस में रिएक्ट करवाएगा तो सिलिकॉन बाहर होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड निकल गया और ए I N water के साथ मिल गया तो एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड आ गया। जब इसका रिडक्शन करवा दीजिएगा यहाँ से, तो यहाँ से बेटा एल्युमिनियम आपको प्राप्त हो जाएगा। तो यही कहानी था जो कहानी मैंने आपको समझा दिया, <clears throat> कहानी आपको समझा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, अगला क्वेश्चन कहता है एरोमेटिसिटी क्या होता है मेरे भाई। बहुत सिंपल चीज़ होता है, एरोमेटिक कोई भी कंपाउंड होते हैं वो बहुत सिंपल चीज़ है। क्या कहता है, एरोमेटिसिटी क्या होगा, एरोमेटिक यौगिक में उपस्थित वह कारण जो यौगिकों में विशिष्ट गुणों को उत्पन्न करता है, यानी एरोमेटिक कंपाउंड जो होगा, एरोमेटिक कहने का मतलब बेंजीन ग्रुप बेटा होता है। तो बेंजीन ग्रुप क्या होते हैं, तो साइक्लिक कंपाउंड में जब रेजोनेंस की क्रिया होने की एबिलिटी आ जाती है तो यही आपका एरोमेटिक कंपाउंड होता है। क्या होता है, फादर ऑफ एरोमेटिक कंपाउंड यही होते हैं, ये आपके एरोमेटिक कंपाउंड है। तो एरोमेटिक कंपाउंड क्या होगा, तो एरोमेटिक कंपाउंड एक विशेष गुण को उत्पन्न करता है जिसमें आपको अनुनाद की क्रियाएं होती है और कोई भी यौगिक अत्यधिक अस्थायी हो पाता है। क्या होता है, अत्यधिक अस्थायी हो पाता है, वही आपको एरोमेटिक कहलाता है। क्या कहलाता है, एरोमेटिक कहलाता है। तो एरोमेटिक ये हो गया जैसे बेंजीन का है, और एलिफेटिक किसको कहेंगे, तो जैसे सी एच थ्री हो गया, सी एच टू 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 हो गया, सी एच थ्री, तो ये छः कार्बन का आपका कैसा कंपाउंड हो गया, तो एलिफेटिक कंपाउंड हो गया। और यहाँ ये छः कार्बन का कैसा कंपाउंड हो गया, तो एरोमेटिक कंपाउंड हो गया। ये आपके एरोमेटिक हो गए और ये आपके एलिफेटिक हो गए। समझ में आ गया होगा। तो विशेष गुण उसके अंदर आ जाता है। अब आपके पास क्या दिया हुआ है, पॉलीविनाइल क्लोराइड मोनोमर लिखना है, दो चीज़ लिखना है, आप दोनों को लिख दीजिए बेटा। दो चीज़ दिया हुआ है, क्या कहता है, पॉलीविनाइल क्लोराइड जो दिया गया है वो आ, मोनोमर लिखना है और टेफ्लॉन का मोनोमर लिखना है। तो कुछ नहीं, पॉलीविनाइल क्लोराइड क्या होगा, तो बेटा C H two double bond C H C L ये आपका मोनोमर हो जाएगा पॉलीविनाइल क्लोराइड का। और टेफ्लॉन का क्या हो जाएगा, तो C F two double bond C F two आपका टेफ्लॉन का हो जाएगा। ये दोनों का एक लख लिखना था, हमने इन दोनों का एक लख लिख दिया, नो डाउट की नहीं समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या है, जरा गौर से देखिएगा। क्वेश्चन आपको ये तो हम बता दिए, तीनों का कहानी आपको बता दिए। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, जरा ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन बेटा कहता है कि दो मेन क्लासेज आपको एंटीबायोटिक का लिखना है और एग्जाम्पल लिखना है। एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक यानी क्या, प्रतिजैविक का। प्रतिजैविक यानी जीव के अगेंस्ट काम करने, यानी bacteria, virus, protozoa, fungi, micro organism जो है उसको मारने का जो काम करे उसी को एंटीबायोटिक कहा जाता है। उसको मारे, उसके विरुद्ध काम करे, ठीक है, तो उसी को एंटीबायोटिक कहा जाता है। दो गो नाम बताना है और दोनों का एग्जाम्पल देके समझाना है। मैंने यहाँ पर बहुत अच्छी तरह से आपको समझा दिया है। कहीं कुछ देखने के एक आपका क्या दिया हुआ है, प्रतिजैविक को आगे जीवाणुनाशी अथवा जीवाणु अस्थायी कहा जाता है। एक आपको जीवाणुनाशी है जो जीवाणु जीवाणु कीटाणु विषाणु जो होते हैं तो जीवाणु को नाश करेगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होंगे, जो सूक्ष्म जीव होंगे उसका नाश करेगा। और दूसरा क्या करेगा, सूक्ष्म जीव को पालेगा, सूक्ष्म जीव को क्या करेगा, पालेगा। एक पालने का काम करता है और दूसरा नाश करने का काम करता है, ठीक है। तो जो नाश करेगा उसमें आपके पेनिसिलिन हो जाएंगे और जो आपके नाश नहीं करेंगे वो आपके क्या होंगे, एरिथ्रोमाइसिन हो जाएंगे। दूसरा कहता है एमिनोग्लाइकोसाइड्स आपके ये हो जाएंगे और टेट्रासाइक्लिन ये हो जाएंगे। ये ये एग्जाम्पल है, तो ये मैंने एग्जाम्पल दे दिया। नीचे मैंने और भी अच्छी तरह से लिख दिया है आपको। क्या लिख दिया है कि संकीर्ण वाले होते हैं। संकीर्ण कहने का मतलब है कि ये पार्टिकुलर में खाया जाता है। उदाहरण में आपका पेनिसिलिन है, पेनिसिलिन जैसे बुखार है तो बुखार में बेटा क्या बुखार है तो बुखार में बेटा क्या होगा मेरे भाई, तो बुखार में बहुत तरह के चीज़ देखने को मिलेंगे। कैसे देखने को मिलेंगे मेरे भाई, ध्यान से सुनिएगा। बुखार में बहुत सारे ऐसे मेडिसिन्स बन के आते हैं मेरे दोस्त कि जब बुखार में आप उस मेडिसिन्स को खाइएगा तो आपको कुछ दवा ऐसा होता है, कहेगा कि अंठानवे डिग्री सेल्सियस से लेके आपको अगर अंठानवे से बुखार बढ़ता है, एक सौ दो तीन भी रहेगा तो इस दवा को आप खा लीजिएगा। आप कुछ ऐसे मेडिसिन डॉक्टर देते हैं, वो आपको बताते हैं कि मेरे भाई ये दवा आप तब खाएंगे जब आपका बुखार एक सौ दो डिग्री सेल्सियस पार करेगा। एक सौ तीन से पार कर जाएगा तो नहीं खाइएगा, एक सौ दो पार करेगा तब ये खाइएगा, ठीक है। न उससे पहले खाइएगा और न उसके बाद खाइएगा, उसी पर जाके खाइएगा। उसी को क्या कहा जाता है, तो उसी को आपका जो कहा जाता है विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक कहा जाता है, जिसको टेट्रासाइक्लिन कहा जाता है। और ये कभी भी खा सकते हैं, पैरासीटामोल का वो होता है। नए जो भी बच्चे हो बेटा चैनल को सब्सक्राइब करो, इससे बाहर बेटा नहीं आएगा। आप लोग जो भी नए और पुराने जो भी बच्चे हैं, मैं जो पढ़ा रहा हूँ, Objective भी पढ़ाया हूँ, Subjective भी पढ़ाया हूँ। छियानवे का छियानवे मैथ का और छियानवे का छियानवे फिजिक्स का, बेटा एक भी क्वेश्चन नहीं गया है। अगर आपको लगता है तो मेरे लेक्चर को निकाल के देख लीजिए, यूट्यूब पर सारे अपलोडेड हैं, सारे लेक्चर अपलोडेड हैं और बहुत कम पढ़ा के टोटल का टोटल मिला दिया हूँ। बहुत कुछ ज़्यादा भी पढ़ाने की आवश्यकता नहीं, टोटल क्वेश्चन मिला है और Chemistry का भी टोटल क्वेश्चन मिलेगा। मैं बार बार हंड्रेड परसेंट विश्वास के साथ कहता हूँ, मैंने शुरू में ही बोला था कि क्वेश्चन कहाँ से आता है, क्या होता है वो मुझे पता है, आप केवल पढ़िए, आप केवल पढ़िए। तो आपको केवल पढ़ना ही है मेरे भाई, और कुछ नहीं करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, उस क्वेश्चन की ओर मैं बढ़ता हूँ।
अगला क्वेश्चन क्या है, उस क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए मेरे भाई। क्या कहता है, explain the purification process of soap. साबुन कैसे काम करता है वो आपसे पूछा गया, साबुन कैसे काम करता है। तो साबुन में होता क्या है, जैसे साबुन का सूत्र मैं बताता हूँ, सी सत्रह हो गया कम से कम। ये हैवी मॉलिक्यूल्स होते हैं, ये हैवी मॉलिक्यूलर मास का सोडियम का मॉलिक्यूल्स है, हैवी मॉलिक्यूलर मास का सोडियम का मॉलिक्यूल्स, यानी सी सत्रह एच पैंतीस C double O N A आपको दिया गया है, C double O N A दिया गया। अब बेटा इसके स्ट्रक्चर को तोड़िए, स्ट्रक्चर जब तोड़िएगा मैं आपको सब चीज़ सिखा दूंगा, ध्यान से केवल देखते रहिएगा, उसके बाद आपको कभी समस्या नहीं आएगा। सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, C double bond O, O minus N A plus, ये आपको है, ठीक है, यहाँ दिया गया। अब इसके बाद बेटा ये कार्बन के बाद सत्रह वो कार्बन है, यहाँ डाल दो, यहाँ से डालो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। देखो जितना बनाए एकदम एग्जैक्ट आया, कम से कम सत्रह होना चाहिए, कम से कम इतना होगा, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन कम से कम मेरे मालिक इतना ही होगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें बेटा दो इंड होता है, दो इंड होता है, एक आपके लायोफोबिक होते हैं, जैसे यहाँ पर आपको मान लीजिए तो यहाँ पर ये प्लस वाला है, तो एक आपके इंड होता है लायोफोबिक इंड, फोबिक लायोफोलिक इंड होता है, और एक आपके लायोफोबिक इंड होते हैं, एक आपके लायोफोबिक इंड होते हैं। ये भी ध्यान से समझिएगा। लायोफिलिक इंड किसको कहा जाता है? लायोफिलिक इंड जो होगा, लायो मतलब वाटर और फिलिक मतलब टू लव, लव जल से स्नेह करने वाला, तो उसको लायोफिलिक कहा जाता है, जो जल से स्नेह करता है, और लायोफोबिक जो जल से विद्रोह करता है। अब आपको होगा क्या, मैं आपको बताता हूँ। अब बेटा ये आपके सामने साबुन है, दिखाई दे रहा है। अब इस साबुन को पानी में मिला दीजिए, साबुन को क्या कीजिए, पानी में मिला दीजिए। पानी में मिलाने के बाद आपको करना क्या है, तो साबुन से शरीर धोना है या कपड़ा धोना है। तो अब उसमें जब कपड़ा को डालिएगा तो कपड़ा में भी डर्ट कई एक तरह के होंगे। एक तो आपका ऐसा डर्ट होगा जो वाटर में सॉल्युबल होगा, जो जल में मिल जाए, ऐसे धूल मिट्टी कण, ऐसे गंदगी जो आपको जल में मिल जाए, वो पार्ट क्या करेगा बेटा, इधर वाला जो है वो जल में मिलने वाला को ये पकड़ लेगा, जल में मिलने वाला को कौन करेगा, ये पकड़ लेगा। उसमें आपको तेल होगा, ग्रीस होगा, ये सब अगर लगा होगा जो जल में नहीं मिलने वाला है उसको कौन करेगा, ये पकड़ लेगा। यानी दोनों तरफ से तैयार है, दोनों तरफ से तैयार है, एगो ई पकड़ लेगा, एगो ई पकड़ लेगा, दोनों पकड़ लिया और दोनों पकड़ने के बाद मिसेल्स बना लेगा, ठीक है। और मिसेल्स बनाने के बाद वहाँ से क्या हो जाएगा, स्टेबल होकर बाहर निकल जाएगा। खूब पानी से फैला दीजिए, सारा गंदगी आपका साफ हो जाएगा। तो साबुन आपका ये होता है। लेकिन साबुन बेटा समुद्री लवण में काम नहीं करता, समुद्र में साबुन नहीं काम करेगा, वहाँ डिटर्जेंट काम करता है, क्योंकि समुद्र में बहुत सारे लवण पाए जाते हैं जिसके साथ बेटा ये केमिकल रिएक्शन कर जाता है। केमिकल रिएक्शन करके एक नया ही सब्सटेंस का निर्माण कर लेगा, तो वहाँ संभव नहीं है। लेकिन आपको ये बाहर में नॉर्मल वाटर जो आपका स्वीट वाटर है जो पीते हैं, आपके चापाकल कुआं उआं जहाँ से आता है या ट्यूबवेल से आता है, मोटर वोटर से, ये सब नल जल योजना ये सब में काम करेगा, ठीक है।
तो उसके लिए आपको बाहर जाना होगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, मैंने यहाँ पर सारा कहानी लिख दिया है, कैसे कैसे होगा वो आप PDF बिल्कुल इसका प्राप्त कर लीजिएगा हमारे Telegram चैनल से और वहाँ से पढ़ लीजिएगा। एक चीज़ और मैं बता दूँ कि बेटा मैं 500 Objective, 500 प्लस Objective लेके भी आपको साढ़े ग्यारह बजे के टाइम में, किस टाइम में, तो बेटा साढ़े ग्यारह बजे 500 प्लस Objective लेके मैं आऊँगा। साढ़े ग्यारह बजे 500 प्लस Objective होगा। मैंने कल शाम में भी पढ़ाया था, तो ये 500 प्लस Objective का सेट साढ़े ग्यारह बजे का देखना नहीं भूलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सेट होगा। केवल Objective होंगे उसमें भी समझा समझा के पढ़ाएंगे। अभी मैं Subjective लाया हूँ, सौ डेढ़ सौ तो मैं लगभग पढ़ा ही दूंगा आपको, ठीक है। इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, ये एक बात ध्यान रखिएगा। मैं बार बार कहता हूँ, डीएनए पूर्ण जल अपघटन से प्राप्त यौगिक का नाम बताइए। क्या कहता है बेटा, डीएनए का हाइड्रोलाइसिस करवा देना। आपको पता है डीएनए पढ़े होंगे, आरएनए पढ़े होंगे, क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है। न्यू बॉर्न है, आपके बुक में भी नया एडिशन में छपा है कि बेटा कोरोना का वैक्सीन, अभी तक जितने भी वैक्सीन बने हैं वो सारे के सारे वैक्सीन डीएनए पर आधारित होते हैं। डीएनए क्या होता है आप जानते हैं कि मदर फादर से जो वंशागत गुण होते हैं, मदर फादर का जो गुण होता है वो बच्चे में डीएनए के माध्यम से ही ट्रांसफर किया जाता है। डीएनए डाईरिबोन्यूक्लिक एसिड होता है, ठीक है। स्ट्रक्चर ये सब पता होगा। दो कलम पकड़िएगा, दोनों कलम को ऐसे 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 घुमा दीजिएगा, ये डीएनए का होगा। सिंगल कलम लेके आप पकड़ लीजिएगा, मेरे पास तो एक ही कलम है, बहुत कॉस्टली है भाई, यही पंद्रह हज़ार का। तो ऐसे अगर लपटेंगे एक तो आरएनए हो जाएगा। अब डीएनए और आरएनए के बीच में आपसे पूछ रहा है तो कहता है कि डीएनए का जल अपघटन करवाएंगे तो क्या होगा। तो बेटा डीएनए को जल अपघटन करवाना है, यानी आपको डीएनए या फिर आरएनए, डीएनए या फिर आरएनए मैं ले लेता हूँ। तो कोरोना का एक ऐसा वैक्सीन बना है पूरे दुनिया में पहली बार जो बेटा आरएनए पर आधारित है। ध्यान दीजिएगा, सारे के सारे वैक्सीन अभी तक जितना भी सुइया बना था सब डीएनए के आधार पर बना था। कोरोना एक ऐसा कहर लाया जो डीएनए को छोड़कर उसका जुड़वा भाई आरएनए को याद करना पड़ा लोगों को, और लोगों ने याद किया उसको, और तब जाके ये दम तोड़ा। अब कहता है कि इसका बेटा हाइड्रोलाइसिस करवाना है, इसका क्या करवाना है, हाइड्रोलाइसिस करवाइएगा तो क्या बनेगा, तो पेंटोज शुगर बनेगा। क्या बन जाएगा मेरे भाई, पेंटोज शुगर का निर्माण हो जाएगा। उसके बाद क्या बनेंगे, तो फॉस्फोरिक एसिड बन जाएगा। ऊपर हिंदी लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा, फॉस्फोरिक अम्ल बन जाएगा, ठीक है। और उसके बाद नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड और भस्म भी बनेंगे। तो ये आपके डीएनए के जल अपघटन से बनता है। मैंने डीएनए के विषय में आपको बहुत कुछ बताया, अगर अच्छा लगे बिल्कुल तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और बहुत जल्दी नया कुछ लाने वाले हैं, एनडीए का बैच स्टार्ट करेंगे बेटा, पॉलिटेक्निक का बैच स्टार्ट कर रहे हैं, प्री फाउंडेशन का, और वो तो मेरा प्राइवेट सेक्टर सीबीएसई बोर्ड का, तो उसका तो अलग सब्सक्रिप्शन से चल ही रहा है। ये सारे बैच मैं फ्री में स्टार्ट करने जा रहा हूँ। आपको जितने भी बच्चे पॉलिटेक्निक के होंगे वो सारे बच्चे, एनडीए के जो बैच होंगे, ये सारे के सारे फ्री, फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। और उधर जो पेमेंट वाला है वो सीबीएसई बोर्ड वाला का पैसा वाला होता है ना, वो सब, इसीलिए उसे पैसा लेके पढ़ाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या दिया गया है, ध्यान से देखिएगा। क्या कहता है कि why are strong and weak electrolytes, give example. क्या कहता है, स्ट्रॉन्ग और वीक इलेक्ट्रोलाइट्स किसको कहा जाता है? तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स किसको कहा जाएगा, जिसमें कंडक्टिविटी बहुत तेजी से होगा। वीक इलेक्ट्रोलाइट्स किसमें कहा जाएगा, जिसमें कंडक्टिविटी धीरे धीरे होगा। तो कंडक्टिविटी धीरे धीरे होगा तो हो सकता है उसका मोबिलिटी न हो तेज, यानी तेजी से उसके आयंस का फ्लो न हो, नहीं तो तेजी से जिसके आयंस का फ्लो होगा वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स होगा। यही सब कहानी है, एग्जाम्पल देना है, मैंने आपको दे दिया है, देख लीजिएगा। या दूसरे शब्दों में ऐसे समझ लीजिए जैसे मैं समझा देता हूँ भाई, जैसे मैं समझा देता हूँ, सिंपल समझो। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स जो होंगे ना, ये जो बेटा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे आजीवन नहीं भूलेगा। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स होगा, जब इसको आयोनाइज करवाइएगा यानी पानी में मिलाइएगा तो ये हंड्रेड परसेंट आयोनाइज हो जाएगा। इसका आयोनाइजेशन हंड्रेड परसेंट होगा, वीक का हंड्रेड परसेंट नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट नहीं होगा, नहीं होगा। कहने का मतलब ये है, जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे मान लो बेटा यहाँ पर N A C L, N A C L यानी क्या, नमक है। नमक को बेटा पानी में मिला दीजिए तो हंड्रेड परसेंट नमक टूट जाता है, हंड्रेड परसेंट नमक टूट जाएगा एन ए प्लस में और सी एल माइनस, हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट टूट जाएगा। तो एन ए प्लस और सी एल माइनस का संख्या बढ़ जाएगा ना, तो जिसमें संख्या बढ़ जाएगा तो उसमें कंडक्टिविटी तेजी से होगी, संख्या आयंस के बढ़ जाएंगे यानी एन ए प्लस, तो ये आपके क्या N A C L hundred percent. तो अगर किसी भी इलेक्ट्रोलाइट को पानी में मिला दिया जाए तो उसका आयनीकरण हंड्रेड परसेंट हो जाए, यानी सौ पूरा का पूरे जितने भी आपके जो सब्सटेंस आप ले रहे हैं वो टोटल का टोटल आयंस में चेंज हो गया। It means क्या, वो आपको स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। अगर टोटल का टोटल नहीं चेंज कर रहा है, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, पचास परसेंट जा रहा है, तो वो बेटा आपको वीक इलेक्ट्रोलाइट्स हो जाएगा। ध्यान से समझ लीजिएगा, मैंने यहाँ पर आपको बहुत सारे एग्जाम्पल और बहुत सारा तरीका यहाँ समझा दिया है, ध्यान से देखिएगा। क्या कहता है, प्रबल वैद्युत अपघट्ट वे अपघट्ट होते हैं जो जलीय विलयन में पूर्णतः लगभग हंड्रेड परसेंट आयनी में टूट जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए एन ए सी एल हो गया, एच सी एल हो गया, सोडियम क्लोराइड हो गया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो गया, सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, नाइट्रिक एसिड हो गया, कैल्शियम, कैल्शियम क्लोराइड हो गया, क्या हो गया, कैल्शियम क्लोराइड हो गया। ये सब एग्जाम्पल आपको कैल्शियम क्लोराइड हो गया, ये सारे के सारे प्रबल सबल होते हैं। दुर्बल किसको कहा जाता है, तो बेटा दुर्बल में अंशतः यानी पूर्ण रूप में नहीं टूटता है, कुछ भाग साठ सत्तर अस्सी परसेंट, जैसे इथेन एसेटिक एसिड हो गया, अमोनियम हाइड्रोक्साइड हो गया, ये सब आपके दुर्बल अपघट होते हैं। बिल्कुल समझ में आ गया होगा, नो डाउट कि नहीं समझ में आया होगा। तो चलिए बेटा अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए। आज का हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन बेटा आपके क्या कहे गए हैं जरा ध्यान से सुन लीजिएगा। यहाँ पर भी क्या कहता है आपको, दो क्वेश्चन है, एक कहता है एवरेज और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी रिएक्शन का क्या होगा। इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी किसको कहा जाता है मेरे भाई, मैं आपको ध्यान से बताता हूँ, समझ लीजिएगा। जैसे मैं एक बहुत ही सिंपल चीज़ आपको मैं बता रहा हूँ, उसको समझिएगा। जैसे मान लो बेटा कोई ए आदमी है जो गाड़ी से चला, ए आदमी है गाड़ी से चला, यानी पर आपको ए पॉइंट से कोई आदमी, कोई आदमी अ आपका आदमी है, ठीक है, कोई आपका आदमी है अ जो ए पॉइंट से चला और बी पर पहुंचा, बी पर पहुंचा तो इसका वेलोसिटी we one था, ठीक है।
अब बी से ये सी पर चला गया तो इसका वेलोसिटी we to हो गया, और सी से ये बेटा डी पर चला गया तो इसका वेलोसिटी आपके we three हो गया, और डी से ई पर गया तो इसका वेलोसिटी फिर we one हो गया, ठीक है, फिर we one हो गया डी से ई तक, और ई से बेटा फिर ई एफ पर गया तो इसका वेलोसिटी मान लो we four हो गया, और एफ से आपका कहाँ चला गया तो एफ से बेटा जी पर चला गया तो इसका वेलोसिटी we five हो गया। अब आपको पूछा तो देखिए जरा ध्यान से देखिएगा, आपको समझ में आएगा। क्या समझ में आएगा? और कोई आदमी है जो ऐसे यहाँ से ए से कहाँ जा रहा है, जी पर जा रहा है, और कोई आदमी है यानी और कोई आदमी, ध्यान से समझिएगा तब ये समझ में आएगा, और कोई आदमी है जो ऐसे ऐसे बढ़ते बढ़ते आ रहा है वी फाइव पर। हो सकता है कि यहाँ जहाँ चला हो तो इसके बीच में जाम ज़्यादा रहा होगा तो गाड़ी स्लो करना पड़ा होगा, इसके बीच में खाली मिला होगा स्पीड में बढ़ गया होगा, इसके बीच में रोज बढ़िया मिला होगा खाली मिला होगा एनएच का उड़ा दिया होगा गाड़ी को, ठीक है, इसके बीच में आया होगा बहुत जाम था, इतना जाम था कि एकदम पैर से गुरका गुरका के गाड़ी ले गया होगा। तो ऐसी कहानी आपको आता है। तो मान लीजिए कि इसमें किसी भी इंस्टेंट पर अब ये आदमी किसी जगह जाता है तो यहाँ पर बेटा दुर्घटना कर जाता है, यहाँ पर ये आदमी एक्सीडेंट कर जाता है। क्या कर जाता है? एक्सीडेंट कर जाता है। तो आदमी से अगर पूछिएगा अरे भाई तू चल रहा था एक्सीडेंट कैसे कर गया, तो जिस समय आदमी एक्सीडेंट किया, गाड़ी उसका टकराया किसी चीज़ से, उस समय उसका वेलोसिटी क्या होगा? दूर कहाँ कुछ पता, हमको तो पते नहीं। यानी उस स्टैंड पर, यानी मान लो कि आदमी ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर एक्सीडेंट किया तो ग्यारह बज के ग्यारह मिनट ग्यारह सेकेंड में उसका क्या स्पीड था उस स्टैंड पर, उसी को इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कहा जाता है, उसी को इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कहा जाता है, ठीक है। ये समझ में आ गया, फिजिक्स से समझा रहे हैं, फिर Chemistry में लेके आऊंगा। और एवरेज क्या होगा, तो एवरेज बेटा सबको जोड़ दो, ई दो, तो सारे स्पीड को क्या कीजिएगा, जोड़ दीजिएगा, जितना है उतना से भाग दीजिएगा, टोटल डिस्टेंस बटा टोटल टाइम, इससे भाग दे सकते हैं। तो केमिकल रिएक्शन में भी यही होता है मेरे भाई, जो इस यहाँ बताए ना वही चीज़ केमिकल रिएक्शन में। केमिकल रिएक्शन में क्या होगा कि शुरू में जब आप और कोई आदमी था, यानी शुरू में जब ये चलना शुरू किया होगा या दौड़ना शुरू किया होगा, तो ये आदमी केमिकल रिएक्शन में यही होगा कि रेट जो होंगे और आपका रिएक्टेंट से अभिकारक है, तो शुरू में उसका सांद्रण बहुत ज़्यादा रहा होगा। जब शुरू में उसका सांद्रण मेरे भाई बहुत ज़्यादा रहा होगा तो वो तेज़ी से तेज़ी से प्रोडक्ट बनाना चाहा होगा, और जब वो तेज़ी से प्रोडक्ट बनाने की ओर चला होगा तो जैसे जैसे टाइम घटा होगा वैसे वैसे स्पीड उसका घटा। तो जब ए से बी तक आया, यानी यहाँ से यहाँ प्रोडक्ट बना, तो उसका स्पीड we one था, यानी बहुत ज़्यादा था, उससे कम गया, उससे कम गया, तो ऐसे होते होते आप जब देखिएगा तो इसके बीच में शुरू से लास्ट तक में बहुत जगह स्पीड उसका चेंज करते रहता है, और उन सारे स्पीड चेंजेबल स्पीड का जो एवरेज वैल्यू होता है उसी को एवरेज स्पीड कहा जाता है। निश्चित रूप से आपको समझ में आ गया होगा।
बिल्कुल समझ में आ गया होगा। मैंने इसका आंसर भी आपको लिख दिया है, जो कहानी समझाया हूँ इससे ज़्यादा आपको नहीं पूछेगा, ध्यान दीजिएगा। अब आपके पास बेटा क्वेश्चन है, डाइक्रोमेट आयन का स्ट्रक्चर क्या होगा। फार्मूला लिखो, C R two, C R two आपका क्या दिया हुआ है, C R two O seven two minus, C R two O seven two minus. तो बेटा दो गो सी आर है तो दो गो सी आर डाल दो, इन दोनों के बीच में आपका ऑक्सीजन डाल दो, ये डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इधर, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इधर, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इधर, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इधर, यहाँ पर ओ है भाई, यहाँ पर ओ है, ये डाल दीजिएगा, ये ओ है, और यहाँ पर बेटा आपका ओ माइनस इधर डाल दो, ओ माइनस इधर डाल दो, दो गो माइनस हो गया, दो गो सी आर हो गया और सात गो ओ हो गया। यही आपका डाइक्रोमेट आयन का एग्जाम्पल हो जाएगा, ठीक है। डाइक्रोमेट आयन का केमिकल फार्मूला लिख के मैंने आपको एग्जाम्पल बता दिया, मेरे ख्याल से आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। हो गया। अब क्या कहता है, दो बाइडेंटेड लिगेंड्स का एग्जाम्पल देना है मेरे भाई, तो दो बाइडेंटेड लिगेंड्स का एग्जाम्पल दे, इथाइलिन डाइअमाइन, जैसे आपका C H two, C H two, N H two लिख दीजिएगा यहाँ पर, लोन पेयर ये इधर बढ़ेगा और एन एच टू यहाँ पर लिख दीजिएगा, ये बाइडेंटेड लिगेंड्स हो गया। उसके बाद ऑक्जेलेट आयन लिख दो, सी डबल ओ माइनस और सी डबल ओ माइनस, ये आपके ऑक्जेलेट आयन इधर हो गया। तो ये दो आपके एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके पास क्या दिया हुआ है, आ, तो ये दोनों कहानी आपको मैंने पढ़ा दिया। कार्बाइल अमाइन रिएक्शन क्या होते हैं वो आपसे पूछा गया है, तो बहुत सिंपल रिएक्शन होता है मेरे भाई, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। मैंने बताया था कार्बाइल अमाइन का रिएक्शन करवाते हैं तो आपको सेकेंडरी यानी आपको अल्केन, अल्कीन और अल्काइन, ये तीन चीज़ क्या कहता है, जब प्राइमरी अमाइन को हीट किया जाता है सॉल्यूशन ऑफ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तो आपके क्लोरोफॉर्म, अल्कोहल, कार्बाइल अमाइन और आइसोसाइनेट का निर्माण होता है। बस सिंपल है कि प्राइमरी अमाइन का रिएक्शन करवा देना है किसके साथ, तो प्राइमरी अमाइन मेरे भाई क्या होगा, आर एन एच टू है, आर एन एच टू का रिएक्शन करवा देना है किसके साथ, तो रिएक्शन आपको करवाना है किसके साथ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ। किसे साथ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ, के ओ एच के साथ रिएक्शन करवाइएगा। किसके उपस्थिति में, तो प्रिपेयर, हाँ, क्या कहता है कि बने पोटेशियम हाइड्रोक्साइड विलियम के साथ गर्म करने पर कार्बोनिल अमाइन क्लोरोफॉर्म और अल्कोहल में। अब क्या कहता है कि in hydroxide prepared in chloroform and alcohol, क्या कहता है क्लोरोफॉर्म एंड अल्कोहल आपका इन प्रेजेंस ऑफ क्या, तो क्लोरोफॉर्म यानी C H I C H chloroform है ना, C H C L three के साथ, तो आपको बन क्या सब जाएगा, तो C H C L three का फॉर्मेशन होगा और उसके बाद आपको बन क्या जाएगा, तो अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है। ये सब आपको निर्मित हो जाते हैं, यही कहानी आपसे पूछा जा रहा था, ठीक है। वही चीज़ मैंने तोड़ दिया स्टेटमेंट में। अगला क्वेश्चन आपके क्या कहता है कि ओ एच का मैकेनिज्म पैरा वाला है, तो यहाँ तक बेटा रहने दो। अप्रॉक्सीमेटली मैंने आपको जो है सो लगभग 100 क्वेश्चन करीब Subjective का करवा दिया हूँ। यहाँ से मैं स्टार्ट करूँगा। 100 प्लस क्वेश्चंस मैंने आपको Subjective का करवा दिया है। जितने भी बच्चे हो बेटा साढ़े ग्यारह बजे आपको 500 Objective का सेट मैं लेके आ रहा हूँ। 500 Objective क्वेश्चन होंगे जो आपके mahamairathan के दौर में साढ़े ग्यारह बजे चलेंगे, तो बिल्कुल आप लोग वहाँ के लिए रेडी रहिएगा। साढ़े ग्यारह बजे जो है वो आपको फिर से उपस्थित होंगे और वहाँ पढ़ाएंगे। अब किसी को कोई प्रॉब्लम है तो मेरे भाई जल्दी जल्दी पूछो, जिसको जो प्रॉब्लम है जल्दी जल्दी पूछिएगा, मैं बहुत जल्दी अलविदा लूँगा। जल्दी जल्दी बताइए, कहाँ है कि साढ़े नौ हो चुका है, मात्र दो घंटा का समय है, आपको फिर साढ़े ग्यारह बजे मुझे आना होगा। जल्दी जल्दी बताइएगा। किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है, नए जो भी बच्चे हैं सारे बच्चे एक बार बेटा लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा निकलने से पहले। किसी को कोई समस्या है तो जल्दी जल्दी पूछो, किसी को कोई समस्या है तो जल्दी जल्दी पूछिए। पॉलिटेक्निक का क्लास कब से स्टार्ट होगा? सोनी प्रिया, बहुत जल्दी बेटा पॉलिटेक्निक का क्लास आपको ट्वेल्व वाला का इसका ख़त्म हो गया, यूपी वाला का बचा हुआ है तो उसका प्रिपरेशन आपका ट्वेल्व का चलता रहेगा। बहुत जल्दी मैं पॉलिटेक्निक का क्लास स्टार्ट करने जा रहा हूँ। सोनी प्रिया, बहुत जल्दी पॉलिटेक्निक का क्लास स्टार्ट होगा। किसी को कोई प्रॉब्लम है तो पूछ लो मेरे भाई, नए जो भी बच्चे हैं। यस सर, बहुत जल्दी स्टार्ट करेंगे पॉलिटेक्निक का बैच। यूपी बोर्ड का क्लास, उसका क्लास तो चलेगा ही, बस ये आज भर तो है भाई, एक दो दिन ही सब का सेम चीज़ तो पढ़ना है, आप लोग को भी पढ़ना है, तो उसके लिए घबराना नहीं। वो मैं कहाँ हूँ तो पढ़ाऊंगा ना भाई। गणेश सिंह, यस सर। अरे शिवम, यूपी बोर्ड, आकाश निषाद, शिवम, रोहित, जितने भी बच्चे हैं बेटा आप लोग को भी यही टॉपिक पढ़ना है। आपका जो सैंपल का क्वेश्चन है उसका मैं फ्रेश ईयर का करवाऊंगा, वो सारे क्वेश्चन करवाऊंगा। एक दिन की बात है, इस सबको जाने दो, आज ब-, आज और कल पढ़ा देते हैं, परसों पेपर है, खत्म हो जाएगा। उसके बाद तो तुम लोग का इक्कीस बाईस से ना पेपर है, अभी है दस दिन, दस दिन है, घबराना नहीं है।
मिलेगा मिलेगा, मैं जब कह दिया हूं तो मिलेगा, मैं जब बोला हूं तो मिलेगा, आपको घबराना नहीं है, मैं जरूर पढ़ाऊंगा। पढ़ा ही रहे हैं, ये सब भी तुम्हारे ही काम का है, ऐसा नहीं है कि काम का नहीं है। ठीक है बेटा, तो आप लोग अब पढ़ते रहिए। 22 फरवरी, हाँ हाँ गणेश सिंह 22 फरवरी से, वही तो कहा है, अभी है टाइम, बस 2 दिन की बात है, 15 दिन तो बहुत हो गया, 15 दिन में तो हवा की तरह उड़ोगे तुम लोग। केवल बच्चे सबको जोड़ो, देखो 2 4 10 20 बच्चा नहीं, कम से कम बच्चे लगने चाहिए। यूपी वाले जितने भी बच्चे हैं, मैं बार बार कहता हूँ, यूपी वाले जो भी बच्चे हैं वहाँ हमको बहुत ज़्यादा ट्रस्ट रहा है, बच्चे ही बच्चे को बुलाते हैं, तो आप लोग बच्चे को जोड़िए, उसकी संख्या बढ़ाइए, क्योंकि बिहार वाला छटेगा तो बहुत कम हो जाएगा। अच्छा हाँ हाँ पता है, मुझे पता है। अरे क्या कहे तुमको शिवम बेटा, 4 तारीख आज हुआ है, आज 4 तारीख हुआ है, 5 तारीख तक इस सब का क्लास चलेगा। 5 के बाद 6 तारीख से, 6 नहीं 7 तारीख से तुम ही लोग का क्लास चलेगा। 7 तारीख से ओनली यूपी, ओनली यूपी, 7 तारीख, 7 तारीख ओनली यूपी, ये भी तुम्हारे ही काम का है। 7 तारीख ओनली यूपी बोल तो रहे हैं। और किसी को कोई समस्या? चलिए भाई अब हम्म 11:30 बजे जितने भी बच्चे हैं बेटा 11:30 बजे रेडी रहिएगा, Objective का क्लास आपका चलेगा 11:30 बजे। हम्म हम्म।